नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबका गाइज आज के सेशन में कंपटीशन Community पर स्वागत करता हूं। आज का सेशन में गाइज हम लोग डिस्कस करेंगे कि cgpsc mains 2022 में जो पेपर हुआ था उसका Maths और Reasoning का कंप्लीट सॉल्यूशंस देने जा रहे हैं। तो ये सेशन खास करके वो एस्पायरेंट जो पेपर तो दे के आए तो वो तो ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन बच्चों के लिए है जो इस बार mains देंगे प्रीलिम्स के बाद। बहुत सारे एस्पायरेंट गाइज ऐसे भी होंगे आप में से जो इस cgpsc की प्रिपरेशन करने के सोच रहे हैं, या कोई बच्चा डेफिनेटली प्रिपरेशन कर रहा है। आप अगर इस वीडियो को देखने के बाद गाइस पता ये चलेगा कि पेपर को कितना कितना डेप्थ में पूछा गया है, क्या पैटर्न रहा है। कोई कई बार बच्चे खुद से एज्यूम कर लेते हैं कि इस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आना है, इससे आना है, आप खुद ही एज्यूम कर लेते हो, लेकिन आप देखेंगे कि किन किन टॉपिक को टच किया है, क्या डेप्थ रही है, इन तमाम चीजों को इस वीडियो में देखेंगे बहुत डिटेल। क्लियर है क्या? तो गाइज मैं चाहूंगा कि जो बच्चे mains दिए वो तो ठीक है, वो तमाम वो भी बच्चे देखें इस वीडियो को जो इस बार पेपर देने वाले हैं। क्लियर है क्या? चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन करके एक करके, है ना। चलिए पहला ही क्वेश्चन देखिएगा, एचसीएफ से पूछा गया सवाल है, बहुत डिटेल देखते हैं। एचसीएफ में फ्रैक्शन की बात किया गया। फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन में गाइज एक बात आपको पता होगा कि किसी भी फ्रैक्शन का जो एचसीएफ निकाला जाता है उसका बेसिक फंडा क्या है, आइए देख लेते हैं। दो मार्क्स का क्वेश्चन है तो ज्यादा है ना, आपको डिटेल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। चलिए अगर हम बात करते हैं कि अगर एचसीएफ, तो किसी भी पीवाईक्यू के फॉर्मेट में अगर कोई सवाल दिया जाता है तो उसका एचसीएफ क्या होगा। जैसे अगर हम बात करते हैं कि A by B, C by D, E by F, अगर मैं बोलूँगा अगर इसका एचसीएफ अगर मुझे चाहिए तो इसको कैसे निकालेंगे? इसका एचसीएफ निकलेगा गाइज कि जो भी ये फ्रैक्शन है इसमें अंश और हर यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, समझिएगा। तो जब एचसीएफ निकालने की बारी आएगा तो क्या करेंगे हम लोग, तो एचसीएफ ऑफ न्यूमरेटर, न्यूमरेटर यानी अंश क्या क्या है, ए सी और ई, ये बेसिक इसका थ्योरी होता है। और नीचे वाला जो डिनोमिनेटर होगा उसका क्या करेंगे हम लोग, एलसीएम निकालेंगे। क्लियर है गाइज? एलसीएम ऑफ, तो डिनोमिनेटर में कौन कौन टर्म होगा ये बताइएगा, बी डी और एफ, बी डी और एफ, ये आपके बेसिक से थ्योरी होते हैं जो मुझे लगता है आपको पता होगा। इस पे मान को सिर्फ प्लग इन करेंगे और हम लोग डेफिनेटली इस पे बात करेंगे। क्लियर है? चलिए सीधा सीधा इसको मान रखना शुरू करते हैं। ठीक है भाई, ठीक है, थ्योरी क्लियर हो गया है। ठीक है, सीधा यहाँ पे निकाल रहा हूँ एचसीएफ नाइन बाई टेन, ठीक है, twelve by twenty five, eighteen by thirty five, अब समझिएगा आखिरी टर्म हमारा है ट्वेंटी वन अपॉन फोर्टी। तो सिंपल सा है कि पूरे टर्म का एचसीएफ निकालेंगे। तभी मैंने एक बात आपको कहा था कि देखिए भाई सिंपल करेंगे क्या, एचसीएफ ऑफ न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में कौन कौन टर्म है फटाफट से बताइएगा, 9, 12, 18 और 21। और जो डिनोमिनेटर यानी कि जो हर है उसका हम लोग क्या करेंगे गाइस, एलसीएम फाइंड आउट कर लेंगे। क्लियर है क्या? कौन कौन टर्म हमारा है, 10, 25, 35 और 40। अब यहाँ चाहे तो आंसर डायरेक्ट भी लिख सकते थे, लेकिन अगर हम mains देने जा रहे हैं तो मुझे लगता है स्टेप लेना चाहिए, स्टेप छोड़ना नहीं चाहिए। क्लियर है? अगर हम बात करें एचसीएफ का, तो हालांकि आप डायरेक्ट भी देख सकते थे इसका एचसीएफ कितना होगा, 3 होगा, क्योंकि 3 वो सबसे बड़ा टर्म है जो सबको डिवाइड कर रहा है, ठीक है। और इसका अगर एलसीएम की बात करें तो हम डायरेक्ट भी मार सकते थे, 35 चौका है ना, 140 दूनी दो, मतलब चौक दस है ना, चौक दस डायरेक्ट दिख रहा है, लेकिन ये करेंगे नहीं। यहाँ के बाद मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा सा डिटेल जा रहा है, ठीक है। ये आप लोग एक्सप्रेशन कर लीजिए। चलिए अब यहाँ से थोड़ा सा मैं एक पेज लूंगा, ठीक है, हम्म, इसको रफ कर रहा हूँ, आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लीजिएगा। क्लियर है? चलिए ठीक, एचसीएफ अलग से निकाल लीजिए, भाग मेथड से निकाल के अगर दिखाना पड़ेगा क्योंकि mains देने जा रहे हैं तो, क्योंकि अब न्यूमरेटर का एचसीएफ निकालिए तो आप 12 से डिवाइड करिए, कितना 1 टाइम्स गया गाइस, कितना हो गया 9, बस कितना गया आपका 3। इस 3 से किसको डिवाइड करोगे आप लोग, इस 9 को। कितने बार में चला गया बताइए, 3 बार में चला गया 9, क्या रिमाइंडर क्या बच गया 0। तो अब यही 3 से डिवाइड करेंगे हम किसको, उस 18 को, ठीक है। तो 3 से एक बार आप 18 को डिवाइड करिएगा, बिल्कुल डिवाइड हो रहा है 6 बार में, तो यहाँ से रिमाइंडर क्या बच गया 0। इट मीन्स हमारा अभी भी एचसीएफ यहाँ तक क्या 3 है। इस 3 से किसको डिवाइड करेंगे हम, 21 को करेंगे, सिंपल भाषा में 7 टाइम्स आएगा गाइस 21, रिमाइंडर क्या बच गया 0। अब देख पा रहे हैं फाइनली हमारा क्या, ये क्या होता है, एचसीएफ होता है, ठीक है। तो अब वहां देख पा रहे हैं एचसीएफ हमारा क्या आ रहा है, 3 आ रहा है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि एचसीएफ कितना आ गया हमारा 3, डन। ठीक उसी तरीके से गाइस समझिए, इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप। चलिए एलसीएम भी निकाल लेते हैं हम लोग। एलसीएम किसका किसका निकलेगा, 10, 25 और 35 और 40। बहुत सिंपल मेथड से हम लोग निकाल लेते हैं इसको, ध्यान से। हम्म, अगर हम बात करें 10, 25, 35 और 40, सिंपल। अब बताइए किससे, पहले तो 2 से लगा लो तुम्हें, ठीक है, 2 टाइम से कैंसिल करो सबको, 5, ये 25, ये 35 और ये गाइस क्या हो जाएगा हमारा 20, कितना होगा हमारा 20। अब मुझे लगता है अब डायरेक्ट 5 से लगा करके कैंसिल करो इसको, 5 वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये सेवन जा चला जाएगा 7 बार में, ठीक है, और ये हमारा चला गया कितना 4 बार में। अब आप सीधा सीधा इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहाँ पे देखिएगा सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस, और यहाँ से अगर आप मल्टीप्लाई करें तो देख लीजिए सीधा सीधा चौक दो सौ आ गया, ठीक है, 2 इंटू, क्योंकि आपको mains में करके दिखाना पड़ेगा। अगर हम वनडे एग्जाम की बात करते हैं तो हम डायरेक्ट भी लिख सकते थे, ओवरऑल हम लोग बिना पेन चलाए एलसीएम एचसीएफ निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको डेफिनेटली एक बार करके दिखाना पड़ेगा, ठीक। तो 7 इंटू क्या है 4, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 1400, ठीक। तो आप देख पा रहे हैं एलसीएम आ चुका है आपका, एचसीएफ आ चुका है, तो हम डायरेक्ट इसका यहाँ पे हम लोग आंसर मार सकते थे, ठीक है, यहीं पे।
ठीक, डन। तो अगर हम बात करें कि न्यूमर न्यूमरेटर का हमारा एचसीएफ कितना आ गया थ्री और हमारे डिनोमिनेटर का एलसीएम कितना आ गया फोर्टीन हंड्रेड। तो ये this is your exact right answer. ठीक, तो उम्मीद करते पहला क्वेश्चन क्लियर आओगा आपका, जिन बच्चे का होगा इसे बिल्कुल आप चेक कर लीजिए। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक छोटा सवाल दिया हुआ था। ठीक है, सिंप्लीफिकेशन को अलजेब्रिक फॉर्म में पूछा गया है, बहुत ही खूबसूरत और आसान सा सवाल है, मैं चाहूंगा कि इसको इजी वे में आप कर लीजिए। जिस सवाल में आपको यहाँ पे बी बाई ए का मान जो दिया हुआ है ना जीरो पॉइंट टू फाइव, अब इसको बेटर है कि फ्रैक्शन में चेंज कर लीजिए, क्योंकि टू पॉइंट टू फाइव को लेके चलेंगे, इसका स्क्वायर करना, इसका क्यूब करना काफी डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए, या फिर इसका मान को सॉल्व करना काफी दिक्कत होगा। ठीक है, चलिए इसको जैसे आप सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पॉइंट हटाओ क्या होगा, पच्चीस बटे कितना हो जाएगा हमारा हंड्रेड, और इसको आप लिख सकते हैं क्या वन बाई फोर। इसका मतलब आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट, ठीक है, बी के जगह पर आप क्या रख सकते हैं यहाँ पे, समझिएगा, बी के जगह पर आप डायरेक्ट क्या रख सकते हैं आप यहाँ पे वन, और ए की जगह पर डायरेक्ट आप क्या रख सकते हैं फोर, सिंपल भाषा में। ठीक है, आइए देख लेते हैं क्या पूछा है। इन्होंने पूछा था two A minus B upon two A plus B और प्लस टू बाई कितना नाइन। अब बताइए ए का मान यहाँ पे रख रहा हूँ, समझिए ए का मान कितना रखूंगा चार, तो यहाँ से क्या हो जाएगा दो गुने चार माइनस बी के जगह पे कितना रखेंगे गाइस बताइएगा वन, ठीक है वन रखेंगे, समझिएगा टू इंटू ए के जगह पर फिर से यहाँ पे कितना प्लग इन करेंगे हम लोग फोर, तो फोर रख दीजिए, और ये क्या हो जाएगा प्लस का वन प्लस टू बाई कितना हो जाएगा नाइन। अब मुझे बताइएगा डायरेक्ट यहाँ से सॉल्व करिए, स्टेप मिस मत करिएगा क्योंकि mains में लिख रहे हैं तो आपको स्टेप लेना पड़ेगा। डन, तो चार दूनी कितना हो जाएगा आठ माइनस एक, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आठ प्लस एक, और इधर आपको क्या दिख रहा है आपको टू बाई कितना नाइन। ठीक, चलिए यहाँ पे देख लीजिए थोड़ा सा, तो आप यहाँ पे देखिए एट में से वन गया कितना हो गया सेवन, सेवन बाई कितना हो गया नाइन, और इधर क्या दिख रहा है आपको टू बाई कितना हो गया नाइन। अगर इसका एलसीएम लेंगे तो नाइन आ रहा है, ऊपर में दोनों को जोड़ दें एक बार आप, तो फाइनली क्या होगा नाइन बाई नाइन जो होगा आंसर होगा गाइस क्या होगा वन होगा। तो आप एक बार आंसर जरूर क्रॉस चेक कर लेंगे। बहुत ही सिंपल सवाल था, सिंप्लीफिकेशन को अलजेब्रिक फॉर्म में डेफिनेटली मर्ज करने की कोशिश किया गया था। क्लियर है, तो हम डेफिनेटली कर सकते हैं, mains का सवाल था। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक बहुत ही आसान सा सवाल है, बहुत आसान है। इसमें डायरेक्ट आप मान को क्या करें प्लग इन करिए, डायरेक्ट आपके पास आंसर रहा। देखिए इन्होंने x बराबर क्या बोल दिया है टू और y बराबर क्या है माइनस थ्री। बस कैलकुलेशन पे थोड़ा सा है ना नजर रखिएगा। पूछा क्या था इन्होंने x square minus x y plus y का क्यूब, और अपन में क्या था गाइस एक्स प्लस वाई। बस थोड़ा सा मान रखते से फिसलिएगा मत, क्लियर है, आसान सा सवाल है। ठीक, अब x का टू है तो यहाँ पे टू का स्क्वायर कर दीजिए, क्लियर है, x पे टू प्लग इन कर लीजिए, माइनस यहाँ पे मैं एक ब्रैकेट ले रहा हूँ, क्लियर, ताकि आपको कैलकुलेशन थोड़ा मिस्टेक ना हो। x के पे टू है तो टू रख दीजिए गाइस, ठीक, आइए अब y का मान माइनस थ्री है तो एक बार यहाँ पे आपको स्मॉल ब्रैकेट के साथ रखिए ताकि दिक्कत ना हो, ठीक। प्लस अब माइनस थ्री का एक बार होल क्यूब कर लीजिए आप, ठीक है, अपॉन टू प्लस और माइनस का थ्री आप ब्रैकेट में रख लीजिए। आइए कैलकुलेशन बहुत ही आसान है, सिंपल भाषा में हम कैलकुलेशन कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए इधर यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए बताइएगा टू का स्क्वायर गाइस फोर, ठीक है, माइनस यहाँ पे ब्रैकेट में देख लीजिए two into minus three minus six, भूलिएगा मत, है ना, माइनस सिक्स ब्रैकेट में रखिए। और ये देखिएगा माइनस थ्री का अगर आप क्यूब करते हो तो माइनस का ट्वेंटी सेवन होगा, ठीक है। तो ये प्लस रहने दीजिए, एक बार इसको स्टेप वाइज आप करके जरूर दिखा दीजिए, ठीक है। आइए नीचे आइए, टू और प्लस माइनस क्या होगा माइनस थ्री। अब मुझे बताइएगा ये फोर प्लस माइनस माइनस क्या होगा प्लस सिक्स, और गाइज बताइएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन और ये नीचे क्या आपका माइनस वन। अगर एक स्टेप और आप ले लीजिए, समझिएगा सिक्स और फोर टेन, ठीक है, तो दस को अगर सत्ताईस में घटाओ क्या बचेगा माइनस का सत्रह और नीचे माइनस का वन, तो माइनस माइनस कैंसिल करके आंसर आप लोग क्या मार सकते थे इसका सेवनटीन यानी सत्रह, ठीक। तो सिंपल सवाल था, कहीं ना कहीं सिंप्लीफिकेशन का बैक टू बैक हमने दो क्वेश्चन पे बात किया, क्लियर है क्या? तो ये बातें आप एक नोट कर लें, तो इसका आंसर सेवनटीन रहा। चलिए अगला एक और खूबसूरत सवाल है, उसको देखते हैं। एक क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी से था गाइस। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस प्रोबेबिलिटी को छोड़ के चले जाते हैं, लगता है क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है। मुझे लगता है अगर आपको इंटरव्यू तक के सफर को तय करनी है तो मुझे लगता है जो दो मार्क्स में प्रोबेबिलिटी पूछा है, इस प्रोबेबिलिटी का यह हम रोल रहेगा, क्योंकि ये क्वालिफाइंग नेचर का है नहीं, याद रखिएगा। यहाँ पर आपको एक एक मार्क्स के लिए mains में काफी है ना, काफी हेल्पफुल होगा आपके लिए। और मैथ्स एक ऐसा सेक्शन और रीजनिंग जहाँ पे आप इस इजी वे में क्या कर सकते हैं, स्कोर कर सकते हो, ज्यादा मेहनत नहीं पड़ेगा यहाँ पे, क्लियर है। चलिए, तो क्या टफ सवाल था क्या? बिल्कुल नहीं, बहुत ही आसान सवाल था, समझिएगा। यहाँ पे रेड बॉल कितना है, लाल कितने गेंद है, तीन, ठीक है, तीन लाल बॉल है, सफेद यानी व्हाइट कितने हैं, सेवन, और यहाँ जो है सो नीली बॉल की संख्या दो दिया है, जिसमें से बोला कि पांच सफेद गेंदों को निकालने की प्रायिकता क्या होगा, ठीक। तो अगर इसको हम निकालेंगे तो थोड़ा बहुत यहाँ पे कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल आपको आना चाहिए, क्लियर है, थोड़ा बहुत कॉम्बिनेशन आना चाहिए। कॉम्बिनेशन क्या है समझिएगा। जब भी कभी दो चीज को या तीन चीज को या कभी भी आपके किसी क्वेश्चन में सिलेक्शंस की बात करें या आपकी चॉइस की बात करें तो हम वहां पे कॉम्बिनेशन लगा के चीजें आसान बना देते हैं, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती है कि आप उंगलियों पे काउंट नहीं कर पाओगे, ठीक है। और खासकर सवाल दो मार्क्स का है तो ध्यान रखिएगा, इसको हम डायरेक्ट भी करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आप मुझे बताइएगा कि अगर ये बोल रहा है कि नहीं हम फाइव व्हाइट बॉल को सिलेक्ट करूंगा तो व्हाइट बॉल का सिलेक्शन तो डेफिनेटली व्हाइट से करोगे आप, तो जो प्रायिकता है क्या होता है इसका, चलिए प्रायिकता का क्या मतलब होता है समझिएगा। प्रायिकता का मतलब क्या होता है, अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम अपॉन क्या होता है गाइस, कुल परिणाम। अब यही चीज मुद्दा है कि कैसे निकालोगे, इंग्लिश में बात करें तो फेवरेबल आउटकम पर टोटल आउटकम, तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे एक बार देख लीजिए आप, ठीक है। कुल परिणाम, ये इसका कॉन्सेप्ट है। अब समझिए एक चीज बताओ यार, सात बॉल है, सात में से आपके पास चॉइस है कि पांच बॉल को कितने अलग अलग तरीके से आप क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो अंगुली पे तो काउंट करना मुश्किल है, तो भाई डेफिनेटली यहाँ पे चॉइस सिलेक्शंस की बात करें तो हम कॉम्बिनेशन लगा करके देखिए कैसे निकाल लेते हैं बड़ा आसानी से। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखिए तो टोटल बॉल हमारा कितना, व्हाइट सेवन, तो सेवन में से अगर हम सेलेक्ट करेंगे कितना, सेवन से कितना हो जाएगा इस फाइव, ठीक है, क्योंकि हमारा सात टोटल व्हाइट बॉल है और पांच को हमको क्या करना, सेलेक्ट करना, तो क्या सेवन से फाइव, यहीं पे कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल हुआ और चीजें आसान हो गई। हाँ, कॉम्बिनेशन का कॉन्सेप्ट क्या है एक बार मैं चाहूंगा तो रफ में बता देता हूँ, ठीक है। आइए अब देखिएगा टोटल जो परिणाम होती है ना, कुल जो परिणाम है, टोटल आउटकम कैसे निकलता है, तो टोटल पहले बॉल को काउंट कर लो एक बार आप, कितने हैं, तीन और सात दस और दो बारह, मतलब अब जो पांच निकलेगा ना वो बारह में से टोटल में से निकलेगा, तो क्या हो गया ट्वेल्व सी क्या हो जाएगा फाइव, ठीक है ना। अब कैलकुलेशन थोड़ा कर लेते हैं, कॉम्बिनेशन को ब्रेक करने का तरीका क्या है थोड़ा सा एक बार मैं आपको रफ में बता देता हूं ताकि आपको तकलीफ ना हो, ठीक। अगर हम बात करते हैं समझिएगा, अगर मुझे लगता है पांच में से अगर मुझे तीन बॉल को सेलेक्ट करना, ठीक है, जो टोटल संख्या हम लोग ऊपर लिख देते गए, या जितने सेलेक्ट करनी है उसको आप नीचे रखिएगा। सिलेक्शन का तरीका क्या होता है यहाँ पे देखिए, अगर इसको बेटर होगा अगर हम एन के फॉर्म में आपको बता दूं तो आपको थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। टोटल संख्या एन जिसमें सेलेक्ट करना है उसको आर में मैंने बताया, तो क्या होगा एन फैक्टोरियल अपॉन इन दोनों का डिफरेंस, एन माइनस आर का डिफरेंस इनटू जो भी यहाँ पे आर फैक्टोरियल है। ये होती है थोड़ा बेसिक सी कॉन्सेप्ट जो आप डेफिनेटली पढ़े लिए होंगे, जिसके कारण हम इसको ब्रेक कर पाते इजी वे में, ठीक है। इसका डिटेल कॉन्सेप्ट हम लोग देखेंगे फाउंडेशन बैच में, बहुत ही डिटेल देखेंगे इसको हम लोग, ठीक है। चलिए ब्रेक कर लीजिए। तो सर ये सेवन फैक्टोरियल को ब्रेक कर रहे हैं हम, बोले हाँ सेवन फैक्टोरियल अपॉन इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा टू, है ना, और अपॉन क्या हो जाएगा फाइव फैक्टोरियल, ये तो ठीक है। नीचे आ जाइए, ट्वेल्व फैक्टोरियल अपॉन इन दोनों का डिफरेंस डायरेक्ट ट्वेल्व में से फाइव गया सेवन, सेवन फैक्टोरियल इंटू क्या होगा इस फाइव फैक्टोरियल। आइए कैलकुलेशन हम लोग इधर करते हैं, ठीक है, कैलकुलेशन यहाँ पे कर रहा हूँ, बाकी कैलकुलेशन बचा हुआ इधर कर लेते हैं हम लोग। आइए बताइए, जब सेवन फैक्टोरियल को ब्रेक करोगे क्या होगा, seven into six into five factorial पे रुक जाइए, क्योंकि डेफिनेटली नीचे क्या फाइव फैक्टोरियल का वेट कर रहा है तो डेफिनेटली कैंसिल होने वाला है, ठीक है, उसमें बहुत ज्यादा घबराने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगा, ठीक है। आइए फाइव फैक्टोरियल इंटू टू रहने दीजिए, नीचे वाले टर्म को ब्रेक कर लीजिए, ट्वेल्व फैक्टोरियल को ब्रेक कर लीजिए, twelve into eleven into ten into nine into eight, और कहां तक जाना, सेवन फैक्टोरियल पे रुक जाइए क्योंकि इसका वेट कर रहा है नीचे, वो डेफिनेटली टर्म कैंसिल आउट होगा। तो सेवन फैक्टोरियल और फाइव फैक्टोरियल को आप ब्रेक कर लो, ज्यादा बेनिफिट होगा आपको, ठीक। तो five into four into three into two into guys one. आप मुझे बताइएगा ये सेवन सेवन इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, फाइव से फाइव कैंसिल करिए, टू से चाहे तो इसको कैंसिल कर सकते हैं थ्री टाइम्स गाइज, है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, अब ये पांच और दूनी दस, ये दस से दस इसको लिपटा सकते हैं आप एक बार, ठीक है, और चार तीन बारह सब इसको कैंसिल कर सकते हैं। फाइनली बचा क्या ऊपर में देखिएगा, सात गुने तीन रहने दीजिए, कैलकुलेशन बाद में करें ज़्यादा बेटर होगा, एक बार आप फिर मल्टीप्लाई करें फिर डिवाइड करें, वो आप थोड़ा टाइम टेकिंग हो सकता है, ठीक है। आइए नीचे देख लीजिए यहाँ पे क्या है, eleven into nine into eight, तो आप थ्री से कैंसिल कर दीजिए थ्री टाइम्स, तो ऊपर में क्या बच गया सेवन, और नीचे क्या हो गया ग्यारह तीन चौबीस, चौबीस गुने ग्यारह हो गया दो सौ चालीस और चौबीस दो सौ चौंसठ, तो टू सिक्सटी फोर क्या हो गया seven upon two sixty four is your right answer. तो बड़ा सिंपल सवाल प्रोबेबिलिटी पूछा गया था, बहुत इसको टफ ना करें, ठीक है, क्लियर होनी चाहिए यहाँ तक। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप, ठीक। अगला सवाल क्या है, टाइम एंड वर्क का सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है, टाइम एंड वर्क है गाइस, आइए बात करते हैं, बहुत ही सिंपल सवाल है, ठीक। क्या बोल रहा है कि सर ए किसी काम को चार दिन में पूरा कर रहा है, बी किसी काम को पांच दिन में और सी किसी काम को गाइस दस दिन में पूरा कर रहा है, तो ये काम तीनों मिल करके कितने दिन में करेंगे, दो मार्क्स में पूछा गया, बेहद ही आसान सवाल। चलिए इसको हम लोग शॉर्ट ट्रिक ना बना करके mains में जा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा बेसिक से जाना पड़ेगा, ठीक। टाइम एंड वर्क की कुछ बातें आपको सीखना होगा। किसी भी व्यक्ति के द्वारा एक दिन में किया गया काम को क्या बोलते हैं गाइस, एफिशिएंसी। और याद रखिएगा टाइम का जस्ट ऑपोजिट क्या होता है, एफिशिएंसी। ये दो बातें आपको याद होनी चाहिए, ठीक। चलिए बात करते हैं ए का एक दिन का काम, ठीक है, एक दिन का कार्य कितना है देख लीजिए एक बार। तो भाई देखो अगर ए ने किसी काम को चार दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना करता होगा, वन बाई फोर्थ काम करता होगा, ठीक। चलिए ठीक उसी तरीके से बात करें गाइस बी का, अगर एक दिन की अगर हम कार्य की बात करें तो क्या हो जाएगा गाइस इसका वन बाई क्या फाइव, ठीक है, वन फिफ्थ काम करेगा वो, ठीक। गाइस अगर बात करते हैं हम लोग सी का, तो सी जो है सो एक दिन में कितना काम करेगा आप बताइएगा, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर अगर इसको अगर ये दस दिन में करता तो एक दिन में कितना करेगा, वन टेंथ। और भूलिएगा मत कि एक दिन में किया गया काम को क्या बोलते हैं गाइस हम लोग, एफिशिएंसी। क्लियर है, सिंपल भाषा में एफिशिएंसी को हिंदी में क्या बोलते हैं, काम करने की रफ्तार या उसको दक्षता बोलते हैं। क्लियर है क्या? अब बताइएगा तीनों का एक दिन का काम क्या होगा, ठीक है। अब समझिए, इसलिए तीनों का A plus B plus C का है ना, का एक दिन का कार्य। तो आप इसको सिंपल भाषा में बोलोगे सर तीनों का तो है इंडिविजुअल वर्क, इसको क्या ऐड कर देते हैं सिंपल सी, one by four plus one by five और प्लस गाइज वन बाई कितना टेन। अगर इसको हम एलसीएम लेकर के देखें तो कितना हो जाएगा गाइज, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी, एक बार आप देख लीजिए, ठीक है। अब देखिएगा फोर से डिवाइड करो कितना बार में, फाइव टाइम्स, फाइव से करोगे फोर टाइम्स, टेन से करोगे तो टू टाइम्स, ठीक है। तो नौ और तो कितना ग्यारह, यानी ग्यारह बटे क्या हो गया बीस, इसका क्या हो गया एफिशिएंसी हो गया। और अभी मैंने एक बात कहा था, अगर आपको टाइम चाहिए, अगर आपको टाइम चाहिए गाइस तो एफिशिएंसी जस्ट क्या करो, रिवर्स कर दो, अब वहां से आपको टाइम मिल जाएगा, ठीक। चलिए इसके ऊपर में हम कैलकुलेशन कर देते हैं। तो ए बी और सी का जो है ना जो टाइम लगेगा वो टाइम यहाँ पे कैसे निकालोगे आप, तो सिंपल जो भी एफिशिएंसी है इसका रिवर्स कर दो आप, क्या करो ट्वेंटी बाई क्या कर दो इलेवन, और यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या होगा, वन टाइम्स जाएगा, इलेवन से बचेगा कितना नाइन, नाइन बाई कितना हो जाएगा इलेवन। तो this is your right answer, जो मुझे लगता है बहुत ही सिंपल सा सवाल था, आप इसको कर सकते थे। क्लियर है क्या? तो आप आंसर एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा, बहुत ही आसान सवाल था, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, अगला एक खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे आने वाले हैं, ठीक है।
सातवां क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए ये बच्चे लगता है कि यार मल्टीप्लिकेशन सवाल बनते ही नहीं। अब देख लीजिएगा मल्टीप्लिकेशन सवाल पूछा है और उसमें खास करके कोई आप क्या निकाला, निखिलम मेथड से करना है और बाद में जो है सो है ना बीजंग से इसको क्या वेरीफाई करना है। देखो बीजंग कोई खास नहीं है, वो आपका डिजिट्स है ना, जो डिजिट सम होती है ना वही मेथड है। लेकिन पहले आप बता दीजिए निखिलम मेथड से आप मल्टीप्लाई करोगे कैसे, क्या डायरेक्ट कोई बच्चे मल्टीप्लाई करके आ गए वो नंबर कटेगा, ठीक है। चलिए सीख लेते हैं एक बार हम लोग, ठीक है। इस मेथड क्या है चलिए देखते हैं। 98 इंटू सिंपल 96 पूछा है, लेकिन जो रूल्स के तहत बोला गया उसको एक बार ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। ठीक, चलिए 98 अपॉन क्या है 96 कर लीजिए। देखिए ये मेथड क्या बोलते हैं कि इसके आसपास का जो बेस है ना उसको अब ले लो, कि इसका बेस कितना गाइस 100 है ना, इसका बेस कितना होगा 100। तो हम यहाँ पे 100 बेस को लेकर के सवाल कर रहे हैं। बेसिक में काफी इसको डिटेल में किया गया है, यहाँ पे देखिएगा। अब बताइए मुझे कि 98 100 से कितना कम है, आप बोलोगे 2, तो यहाँ पे लिख दीजिए आप माइनस टू, क्लियर है क्या। आप बोलिए 96 100 से कितना कम है, आप बोलोगे 4, तो यहाँ पे क्या लिखेगा आप लोग माइनस फोर, ठीक है। अब ध्यान सुनिएगा, इसको बाइफरगेट करेंगे दो पार्ट में। अब इन दोनों को इंटू कर लो, माइनस टू और माइनस फोर को इंटू करके बताइए कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा और ये एट होगा, लेकिन यहाँ पे हमेशा टू डिजिट में लिखा जाएगा इसलिए जीरो लगा लीजिए, ठीक है, डन। पहला पार्ट क्लियर हो गया कि अब देखिए क्या होता है सेकंड पार्ट में गाइस क्या करते हैं, इनको इनका ऑपरेशन हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई में करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई में क्या करेंगे सर समझिए, या तो 98 में 4 माइनस कर दो डन, या फिर गाइस या 96 में 2 को माइनस करो तब भी डन, ठीक। कोई एक काम कर लो, तो 96 में अगर 2 चला गया क्या हो गया 94 और 94 9408 आपका आंसर हो जाएगा। यहां तक तो मल्टीप्लीकेशन बहुत सही हुआ, लेकिन उन्होंने बोला है कि बीजांग से आप क्या करोगे, वेरीफाई करो। तो बीजांग का मतलब हमने पहले कहा था डिजिट सम, तो गाइस इसका वेरीफाई कैसे कर सकता है ये एक बार जरूर देख लेते हैं, ठीक है। आइए यहां पे देखिए वेरीफाई कर देता हूं। अब बोलिएगा 98 है तो इसका गाइस डिजिट सम कितना होगा, और 96 तो इसका डिजिट सम बताइएगा, 9 और 8 17, और 17 को फिर से जोड़ दो, 1 और 7, डिजिट सम कितना होगा इसका 8, ठीक है, डन। आइए 9 6 कितना हो गया 15, 15, ठीक है, डन। इसको आप एक बार क्या करिए फिर से इसका डिजिट सम ले लीजिए, 1 और 5 कितना हो गया गाइस 6। अब जब इन दोनों को इंटू किए तो इसका डिजिट सम को भी अगर इंटू करके आप बताइए तो 8 और 6 48 हो जाएगा इंटू करने के बाद, है ना। आइए अब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का डेफिनेटली आपको क्या होना चाहिए, डिजिट सम मैच करना चाहिए, ठीक है। अब इसका इंटू करके अभी हमने जस्ट आपको तुरंत बताया था कि कितना था 9408। अब इनका एक बार डिजिट सम करके मुझे बताइए, देखिए यहाँ पे 8 4 12, ठीक है, और 2 21, 21 को फिर से डिजिट सम कर लो, 2 प्लस 1 कितना हो जाएगा, इसका डिजिट सम कितना हो जाएगा 3। क्या वहां भी 3 दिख रहा है क्या, देखिए यहाँ पे 8 4 12 और 12 का फिर से डिजिट एक और 2 कितना हो जाएगा 3। देखो यहाँ भी डिजिट सम 3 है, यहाँ भी डिजिट सम, तो प्रूफ कहीं ना कहीं इसको हम कर दिए, क्लियर है क्या। तो हम लोग क्या किए इसको बीजांग मेथड से प्रूफ कर दिए, क्लियर है गाइस।
तो ये क्वेश्चन बोला था, इंटू सिर्फ नहीं करना था, प्रूफ भी करना था, आप प्रूफ करके दिखा दीजिएगा, ठीक। उम्मीद करते सवाल आपने किया होगा। और ये ऐसा पेपर था गाइस जहां पे 50 आउट ऑफ 50 आप स्कोर कर सकते हो। क्लियर है क्या? तो mains के सवालों को छोड़िएगा मत गाइस, इस वजह से आप जो भी फाउंडेशन कोर्स हम लोग करा रहे हैं गाइस बिल्कुल डिटेल में चीजें, क्योंकि भाई यहाँ पे अगर स्कोर आप नहीं करोगे क्वालिफाइंग नहीं है, समझिए इस बात को आप, यहाँ पे आप स्किप नहीं कर सकते हैं। और जब mains में इतनी आसानी से नंबर अगर उठ रहा है तो थोड़ा सा और क्यों नहीं एफर्ट लगा लें हम, क्लियर है। तो एफर्ट आपको डेफिनेटली लगाना चाहिए, खासकर वैसे बच्चे जो इस बार प्रीलिम्स देने जाएंगे, हो सके अगले बच्चे mains भी देंगे तो वो गलतियां आप ना करें। और कुछ नहीं, सब कुछ पढ़ना है, क्लियर है क्या? कुछ कुछ पढ़ के जाएंगे, सब छोड़ के आएंगे, अगर सब कुछ करके जाएंगे तभी कुछ कुछ करके आएंगे आप, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, एक बहुत ही सिंपल सा सवाल है, ठीक है, 4 मार्क्स में पूछा गया सवाल था और ये टाइम एंड वर्क का था। चलिए देखते हैं सवाल क्या है, बहुत ही आसान सवाल है, थोड़ा बेसिक से कर देते हैं सवाल को। बोला ए जो है सो 30 पेज को जो है सो 30 पेज इसको प्रिंट करने में जो समय लगा वो 2 घंटे लगा, एक ही बात कर रहा है लोग। और बी जो है सो एक पेज को प्रिंट करने में गाइस जो समय ले रहा है ना वो 5 मिनट ले रहा है। तो हम लोग एक ही बात को समझते हैं, एक घंटे में किया गया कार्य को आपको क्या होगा, एफिशिएंसी, क्योंकि दोनों को आवर्स में रख लो, एक आवर्स में दिया एक मिनट में दिया, गलतियां यहीं पे कर सकते थे आप। अगर टाइम कन्वर्जन को फोकस नहीं करोगे गलत करके आ जाओगे, क्लियर है गाइस। चलिए हम पहले ए पे बात कर लेंगे, ए के लिए है ना, ए के लिए क्या करते हैं समझिएगा। क्या एक बेसिक सा फॉर्मूला आप जानते थे, कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको वर्क चाहिए यानी आपको कार्य चाहिए तो वर्क बराबर क्या होता है गाइस, है ना, एफिशिएंसी है ना इनटू टाइम, यानी दक्षता गुना क्या समय, ठीक है। हिंदी में बोलते चल जा रहा हूं, आप मुझे बताइएगा अब काम यहां पे क्या होगा सर, वो जो 30 पेज है वही तो काम है हमारे लिए, क्लियर है क्या दोस्त। चलिए मान को प्लग इन कर देते हैं एक बार, आइए यहां पे आप 30 पेज लिख दीजिएगा, ठीक है। किसकी एफिशिएंसी चाहिए आपको, ए की, तो यहां पे ए प्लग इन कर दो, क्लियर है दोस्त। इसका टाइम कितना दिया भाई, 2 घंटे, तो यहां पे आप 2 रख दो, ठीक है। 2 से आप कैंसिल कर दो, इसको निपटा दो 15 बार में। तो अगर ए की बात करें तो इसकी एफिशिएंसी कितना हो गई, 15 पेजेज पर आवर। और मैंने कहा भी था कि एक घंटे में किया गया काम को ही एफिशिएंसी बोलते हैं। मुझे लगता है ए की एफिशिएंसी क्लियर हो चुका है गाइस 15। आइए सेम कॉन्सेप्ट के साथ हम बी पे कमेंट करना चाहेंगे, क्लियर है क्या? आइए बी के लिए बात करते हैं गाइस, बी के लिए फिर वही बात है, डब्ल्यू यानी वर्क बराबर एफिशिएंसी इनटू टाइम, ठीक है। आइए इसकी कार्य कितना रहा था, ये काम सिर्फ एक पेज किया था, बी ने सिर्फ एक पेज, तो यहां पे क्या चिपका देंगे बताइए, क्या चिपकाना है यहां पे मुझे, 1। एफिशिएंसी किसकी, बी की, तो लिख दीजिए बी। और यार ये टाइम में मिनट में दिया, फिर बोलूंगा मिस्टेक कर जाओगे आप, उस मिनट को गाइस our में चेंज जरूर कर लो आप, ठीक है। तो क्या 5 मिनट दिया, मिनट नहीं चलेगा सर, इसको 60 से क्या करूंगा डिवाइड करके आवर में चेंज कर लिया, ठीक। 5 से कैंसिल आउट करो 12 टाइम्स, 12 से इधर इंटू होगा, तो आप बी की एफिशिएंसी कितना निकाल चुके गाइस आप बोलिएगा 12। तो यहां से एक बात तो कंफर्म हो चुका है सर, ए की एफिशिएंसी 15 और बी की एफिशिएंसी कितना 12। अब मुझे बताइए सवाल आगे क्या बोल रहा है, समझिएगा।
सवाल ने कहा था कि सर जो है सो बी जो है सो कितना पेज प्रिंट करेगा इन सेम टाइम, ए को जो 60 पेज करने में समय लगेगा, क्या ए का समय निकल नहीं जाएगा क्या? आप बताइए। अगर ए एक घंटे में 15 पेज टाइप कर रहा है, 60 पेज टाइप करने में 4 घंटा लगेगा, उसको निकाल के दिखा रहा हूं और मैं इसको यहां पे रफ कर रहा हूं। क्लियर है गाइस? चलिए उम्मीद करते हैं आप स्क्रीनशॉट इसका लिए होंगे, नहीं लिए तो एक बार ले लीजिए, ठीक है। चलिए बहुत ही सिंपल सवाल है। अब बताइए समय ए को कितना लग रहा है अभी तुरंत, ठीक है guys, time taken by A, time A को कितना लग रहा है। तो सर ये टाइम बराबर क्या होता है, ये होता है वर्क अपॉन एफिशिएंसी, अभी आपने बात किया था। तो इसकी वर्क है 60 पेज और इसकी एफिशिएंसी कितना 15। मतलब बात क्लियर है सर, इसको 4 घंटे का समय लग रहा है। इसका मतलब सवाल बी आपसे यही तो पूछ रहा था कि ए को जितना समय लगा उतना ही समय में बी कितना टाइप कर देगा। तो गाइस चलिए, है ना, वर्क ऑफ बी, ठीक है, इन 4 आवर्स। गाइस 4 आवर्स में कितना काम करेगा आप बताइए कि सर इसकी कितना एफिशिएंसी कितना था 12, तो आप बोलिए इधर 12 गुने 4 मतलब कितना बताइएगा 48 पेज। तो this is your exact right answer 48 page. Clear है क्या? उम्मीद करते हैं यहां तक वक्त क्लियर रहा होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहेगा, इसके बाद आपके सवाल शायद रीजनिंग के आएंगे, ठीक है। रीजनिंग के सवाल पूछे थे, बहुत ही बेहतरीन सवाल था, ठीक है। चलिए एक सवाल आपके बोट एंड स्टीम का पूछा है, बहुत आसान सा सवाल है, लेकिन मार्क्स अगर है 4 तो उसको डेफिनेटली थोड़ा बात करना पड़ेगा। चलिए बात कर लेते हैं क्या सवाल पूछा है। बोट एंड स्टीम के सारे कौन सा आपको दिमाग में आना चाहिए गाइज, ठीक है। चलिए रिपीट कर लेते हैं एक बार। देखो क्या भव्य ने क्या किया, धारा की दिशा में 2 किलोमीटर की दूरी 25 मिनट में कवर किया। सबसे पहले आप मैं बता दूं यूनिट कन्वर्जन का विशेष तौर पे ख्याल रखिएगा, वरना टाइम स्पीड डिस्टेंस में फिसल जाओगे। क्लियर है क्या? आपसे गलतियां करा लेंगे वो। किलोमीटर हमेशा गाइज आवर को एक्सेप्ट करेगा, ना कि मिनट को। इट मींस मिनट को आपको आवर में चेंज करना होगा। पहला स्टेप इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए चेक कर लेंगे। तो दो तीन बातें कि अगर कोई व्यक्ति धारा के साथ साथ यानी डाउनवर्ड स्पीड चल रही है, मतलब वहां से जो उसकी चाल यानी जो उसकी स्पीड निकलेगी वो डेफिनेटली डाउनवर्ड स्पीड निकलेगी। क्या निकलेगी गाइस? डाउनवर्ड। अगर कोई व्यक्ति धारा के विपरीत यानी अपवर्ड डायरेक्शन में चल रही है तो डेफिनेटली जो उसकी स्पीड निकलेगी गाइस वो कौन सी स्पीड होगा? अपवर्ड। क्लियर है? धारा के विपरीत। तो सबसे पहले लाइन में ये अपना स्पीड दे दिया है, तो यहां पे मैं बोल सकता हूं डाउनवर्ड स्पीड को मैं शॉर्ट में है ना लिख दे रहा हूं डाउनवर्ड स्पीड। हिंदी वाले क्या होगा, धारा के है ना अनुकूल जो चाल होगी, डाउनवर्ड स्पीड। निकल गया क्या? शॉर्ट में इसको हम लोग डीएस बोल देंगे, ठीक है भाई। क्या होगा सर, स्पीड बराबर क्या होता है आप बताइए? स्पीड और डिस्टेंस वन क्या होता है? टाइम। आप मुझे बताइए कितनी दूरी आप चले, तो आप बोले सर 2 किलोमीटर। आप मुझे बताइए किलोमीटर आवर को एक्सेप्ट करेगा क्या? डन। सर ये 25 मिनट है, मिनट चलेगा क्या? नहीं ना चलेगा, क्या करूं बताओ? तो 60 से डिवाइड कर दो एक बार आप, ठीक। तो डिवाइड जब करो कैलकुलेशन देख लीजिएगा, 2 इंटू सिक्सटी तो ऊपर चला जाएगा, नीचे कितना होगा आपका 25। 5 से कराइए 5 बार में, 5 से गाइज कराइए 12 बार में, मतलब 24 बटे कितना 5, क्या निकल गया किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो यहां से आप बोल सकते हो सर ये जो निकला है ये किलोमीटर पर आवर, तो खत्म, आधा सवाल ने दम तोड़ दिया। क्लियर है क्या? बचा थोड़ा सा सवाल है, देखते सेम कॉन्सेप्ट के साथ बोला है कि अब क्या बोला कि वहां पर कि उसी दूरी को, उसी दूरी का मतलब दो किलोमीटर याद रखिए, जितना गए थे उतना ही वापस आना है, लेकिन वापस क्या गए धारा के विपरीत, मतलब अपवर्ड डायरेक्शन में। और इस बार समय आपको लगा पैंतीस मिनट। तो चलिए बात कर लेंगे एक बार, हम और भी स्पीड निकाल लेंगे, क्या अपवर्ड स्पीड, अपवर्ड स्पीड पे जरूर बात करेंगे हम लोग, ठीक है। मतलब धारा के विपरीत जो चली गई चाल है उसकी हम बात कर रहे हैं, इसको शॉर्ट में हम लोग यूएस की बात करेंगे, है ना। अब बताइए फिर से वही कॉन्सेप्ट है कि स्पीड की बात करें मतलब डिस्टेंस अपॉन टाइम पे बात करना पड़ेगा आपको। तो सर दूरी कहां बदली है? हम बोले हाँ नहीं बदली है, सेम दूरी दो किलोमीटर है ना, बस टाइम बदल गया है। और टाइम है कितना पैंतीस मिनट। हम क्या बोले मिनट नहीं चलेगा, आवर के चेंज करना पड़ेगा। तो क्या करोगे सिक्सटी से गाइस आप क्या करो डिवाइड कर दो। अब कैंसिल करो तो कैंसिल कर सकते हो, चाहो तो पांच बार में, पांच से सात बार में, अब पांच से बारह बार में कैलकुलेशन करोगे, टू इंटू ऊपर में ट्वेल्व चला गया जो नीचे कितना हो जाएगा बोलिएगा सेवन। It means यहां से क्या निकल गया आपका चौबीस बटे कितना सात किलोमीटर पर आवर। क्लियर है? तो यहां से आपका क्या निकल गया अपवर्ड और डाउनवर्ड स्पीड निकल चुका है। सवाल में एक्चुअली आपसे पूछा क्या गया था मैं बता दूं, बोला था स्पीड ऑफ स्ट्रीम यानी धारा की चाल पूछा गया था गाइस। धारा की चाल कैसे निकलता बताइए। चलिए इसको आप स्क्रीनशॉट ले लें, मैं इसको हटा रहा हूं। क्लियर है? चलिए अब मुझे बताइए स्ट्रीम है ना, स्पीड ऑफ कैसे चलेगा, स्पीड ऑफ स्ट्रीम बहुत सिंपल है। स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या कॉन्सेप्ट होता है इसका कि downward speed minus upward speed divide by कितना होगा टू। तो दोनों स्पीड आप निकाल चुके थे डेफिनेटली। अभी बताइएगा आपने डाउनवर्ड स्पीड कितना निकाला था चौबीस बटे पाँच, ठीक, चौबीस बटे पाँच माइनस इसका निकला था चौबीस बटे कितना सात, ठीक है। और डिवाइड कैसे करना मुझे दो से। अब कैलकुलेशन कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। अब चाहे तो इसको चौबीस को एक बार कॉमन करके ले लीजिए, कॉमन करें कितना हो जाएगा ये वन बाई टू, हालांकि दो को यहाँ से डिवाइड करके लिपटा भी सकते थे चाहे तो, एक बटे पाँच माइनस एक बटे कितना सात, इसको आप डायरेक्ट लिपटा दें तो बेटर होगा बारह बार में, ठीक है गाइस। चलिए अब क्या होगा यहाँ पे एक लाइन कैलकुलेशन कर लीजिए, डायरेक्ट ना करें, ठीक, समझिएगा। तो क्या हो जाएगा सेवन माइनस का फाइव डिवाइड बाई कितना होगा सात पचे कितना हो जाएगा पैंतीस। क्लियर है? चलिए ध्यान से अब कैलकुलेशन इधर कर लीजिए एक बार आप, आइए यहाँ पे कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूँ मैं आपको, बहुत सिंपल है। इधर कितना हो जाएगा आपका ट्वेल्व और वहाँ पे क्या हो जाएगा आपका इंटू टू और डिवाइड बाई कितना हो रहा है थर्टी फाइव। एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लें, क्लियर है? क्योंकि जब भी आपका डाउनवर्ड स्पीड पूछता है मतलब downward speed up minus upward speed divide by कितना करना पड़ता है टू, ठीक। तो डाउनवर्ड स्पीड हमारा चौबीस बटे पाँच माइनस चौबीस बटे सात डिवाइड बाई दो, ठीक। कैलकुलेशन कर लीजिए, कुछ कट रहा है क्या नहीं कट रहा है, तो ये हो जाएगा आपका चौबीस बटे कितना हो रहा है आपका पैंतीस हो रहा है, ठीक है, इतना किलोमीटर पर आवर, ठीक, डन। तो ये आपका क्या हो रहा है आंसर हो रहा है, किसके हिसाब से, यहां पर देखिएगा डाउनवर्ड स्पीड, ठीक। चलिए अगला सवाल, रीजनिंग का एक सवाल है, रीजनिंग को डिस्कस करेंगे, हमारे धीरज सर आ रहे हैं, ठीक है।
हेलो एवरीवन, मैं धीरज यादव आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि mains के अगर हम बात करें, परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की चर्चा चल रही है और आपने देखा कि यहाँ पे जो मैथ सेक्शन है वहां से अधिक से अधिक प्रश्न पूछे गए हैं। और अगर आपने एनालिसिस वाला वीडियो देखा हो mains का, तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि 2018 के बाद जो mains में रीजनिंग से सेक्शन से प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें आपको कहीं ना कहीं भारी गिरावट देखने को मिली और उसके पीछे का मुख्य कारण भी मैंने डिस्कस किया हुआ है। तो हालांकि यहाँ पे हम ज्यादा बात ना करते हुए सीधे हम प्रश्न पे आएंगे और प्रश्न के अगर हम बात करें तो आपको डायरेक्शन एंड डिस्टेंस से यहाँ पे प्रश्न देखने को मिला है। काफी आसान सा क्वेश्चन आपको देखने को मिला और इस प्रश्न में क्या कुछ आपका अप्रोच होना चाहिए था प्रश्न को हल करने के लिए, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें पूछे गए प्रश्न की, तो जो आपको यहाँ पे प्रॉपर एक सॉल्यूशन बनाना था उसके अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको पहले तो एक स्ट्रक्चर बना लेना था इस प्रकार से, यानी कि पहले आपको क्या करना था, एक मैप ड्रॉ कर लेना था। मैप की अगर हम बात करें तो इस प्रकार से आपको मैप ड्रॉ कर लेना था, जैसे कि यहाँ पे आपको मैप बना हुआ दिखाई दे रहा है। और जो भी यहाँ पे आपको जैसे कि बुक स्टोर है, जू है, रेलवे, इस प्रकार से आपको यहाँ पे लिख लेना था। अब हम बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की। तो प्रश्न की अगर बात करें तो यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा आपको मिसमैच देखने को मिल सकता है। वो बेसिक से क्या मिसमैच है उसको भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें हिंदी में तो यहाँ पे बोला जा रहा है तो अब वह कहाँ है, और अगर इंग्लिश की हम बात करें तो यहाँ पे where is he facing now, clear, यानी कि उसका मुख किस दिशा में और कहाँ है, इन दोनों बातों में फर्क होता है। जब तक हम डिस्टेंस की बात नहीं करेंगे, यानी कि हम बात करेंगे अगर फेसिंग की, तो फेसिंग में हम डिस्टेंस की बात नहीं करेंगे और प्रश्न में यहाँ पे बेसिकली आपको फेसिंग की यानी कि टर्न की बात करी जा रही है। तो जब हम बात करेंगे रोटेशन पर बेस्ड क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा था, तो वहां पे हमने देखा था कि किस प्रकार हम क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को कैंसिल आउट कर रहे थे और किस, आ, किस प्रकार से हमें रोटेट करना था। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे आपके एट डिवीजन है, तो इस डिवीजन की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, इस प्रकार से यहाँ पे स्ट्रक्चर बना करके ईच डिवीजन में आपको 45 डिग्री इस प्रकार से आप लिख देते तो आपका जो आंसर है वो और बेहतर तरीके से कहीं ना कहीं एक्सप्लेन करता है जो पूछा गया प्रश्न है उसको, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पहले पूछे गए प्रश्न की, तो बोला ही टर्न थ्रू, यानी कि अगर हम बात करें प्रश्न की तो बोला Rishabh was facing zoo initially, यानी कि जो ऋषभ है, ऋषभ का मुख इनिशियली कहाँ था, जू की तरफ था, और यहां से वो क्या करता है, ही turn through 135 degree clockwise. तो हमने कहा जब आप ईच डिवीजन की वैल्यू 45 डिग्री इस प्रकार से यहाँ पे क्या कर लेते, लिख लेते, मार्कर का कलर मैं यहाँ पे चेंज कर दे रहा हूं, ठीक है, जिससे आपको यहाँ पे समझने में आसानी हो। यानी कि ईच डिवीजन की वैल्यू अगर हमने कहा 45 डिग्री है और यहां से अगर 45 प्लस 45 कितना हो गया 90, अगेन 45 कितना हो गया 135, और 135 डिग्री जब वह घड़ी की दिशा में आ रहा है, आपको ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर इस प्रकार से ड्रॉ करने की आवश्यकता थी। तो उसका जो मुख होगा इस समय अगर हम बात करें कहाँ है, तो दिए गए लोकेशन यानी कि बस स्टैंड की तरफ होगा उसका करंटली। अभी अगर हम फेसिंग की बात करें तो, तो पहला जो आपसे प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया है ही turn through 135 degree clockwise where is facing now, यानी कि अभी की अगर हम बात करें तो करंटली आफ्टर इसको हम लिख सकते हैं after turning through 135 degree clockwise. Clear? यहाँ पे आपको लिखना था क्लॉकवाइज, तो उसका जो करंटली फेस होगा वो कहाँ हो जाएगा, Rishabh is facing towards bus stand. कहाँ फेस कर रहा है, तो फेस कर रहा है आपका बस स्टैंड। अब हम बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की, जो दूसरा यहाँ पे आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो दूसरे अगर हम प्रश्न की बात करें तो बोला then he turns anti clockwise direction to face the garden, यानी कि गार्डन की तरफ मुख करने के लिए वो क्या करता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है। कहां से मूव करता है, तो मूव करता है बस स्टैंड से। तो यहां से जब हम बात करेंगे बस स्टैंड की तरफ वह जाएगा तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से 45, 45 कितना हो जाएगा 90, अगेन 45, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा 135, अगेन यहाँ पे 45 की अगर हम बात करें तो 180, और अगेन अगर हम बात करें यहाँ पे तो इस प्रकार से 90 डिग्री का और यहाँ पे रोटेशन आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि ईच डिवीजन कितने की थी, तो ईच डिवीजन की वैल्यू थी 45 डिग्री। इस प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पे ये क्या कर रहा है, बस स्टैंड से जब गार्डन के लिए मुड़ता है, यानी कि अगर हम यहाँ पे बात करें आंसर की तो हम क्या लिखेंगे, बस स्टैंड टू गार्डन। तो यहाँ पे जो ऋषभ है वो क्या करेगा, Rishabh will take 270 degree turn in anti clockwise direction. Clear? यानी कि जब हम बात करेंगे बस स्टैंड से वापस से गार्डन की तरफ उसको फेस करने के लिए क्या करना होगा, जब वह एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर मूव कर रहा है तो उसको 270 डिग्री का क्या लेना होगा, टर्न लेना होगा। और इस प्रकार से आप पूछे गए प्रश्न का आंसर आसानी से कर सकते थे। लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा मिसमैच आपको देखने को मिलता है, और इसीलिए जब मैं टॉपिक्स को कवर कर रहा होता हूं तो आपसे बताता हूं कि लैंग्वेज जो है वो आप दोनों ही भाषाओं में क्या करिए, कोशिश करिए कि प्रश्न को आप समझते हुए चलें। बेसिक से यहाँ पे आपको एरर्स दिख जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको फुल स्टॉप दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क और यहाँ पे भी आपको क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है। तो बिल्कुल बेसिक से एरर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। फेसिंग नाउ यानी कि सामना कर रहा मुख, यहाँ पे अगर देखें तो सही जो इसका भाषा शैली इस प्रकार के प्रश्नों का वो होना चाहिए कि चिड़ियाघर की ओर मुख कर रहा है या देख रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से लैंग्वेज को लेकर आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आपको दोनों ही भाषाओं में प्रश्न की समझ होनी आवश्यक है। अगर आप चाहते हैं कि एग्जाम में बेहतर तरीके से आप पूछे गए प्रश्न को अंडरस्टैंड करके जो एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है उसका उत्तर आप सही सही दे पाए, तो आपको दोनों ही भाषाओं की समझ होना अनिवार्य है। क्लियर? चलिए इसके आगे की अगर हम बात करें तो इसके आगे मिथुन सर आपके साथ अगेन कंटिन्यू करेंगे मैथ्स के क्वेश्चंस के साथ।
चलिए गाइस अगेन हम लोग देखते हैं गाइस कुछ क्वेश्चन बचे हुए Maths के, काफी खूबसूरत सवाल बचे हुए हैं, उस पर हम देखते हैं एक बार। ठीक, चलिए कितने सवाल बच गए थे देखते हैं। रीजनिंग क्लियर है आप लोग? बस एक ही क्वेश्चन डाला था रीजनिंग का उन्होंने, ठीक है। चलिए बात करते हैं गाइस, ये क्वेश्चन जो है सो आठ मार्क्स में पूछा गया है, पार्टनरशिप का सवाल है। मुझे लगता है बेहद ही आसान सा सवाल है। पार्टनरशिप का सवाल आठ मार्क्स में पूछना आपके लिए बेनिफिट है। क्लियर है? चलिए देखते हैं सवाल में क्या है। सबसे पहले गाइस पार्टनरशिप की कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिएगा। ये पूरी तरह से एक बिजनेस आधारित टॉपिक है और बिजनेस अगर आप करते हैं तो आपको पता है कि आपकी प्रॉफिट दो बातों पर डिपेंड करती है। उस उस बिजनेस में कितने पैसे आपने इन्वेस्ट किया और कितने समय तक किया, इन दोनों बातों पर निर्भर करती है। तो इस पार्टनरशिप की शुरुआत अगर करने से पहले मैं बता दूं, ये बात आपको पता होना चाहिए कि भाई प्रॉफिट जब भी निकाला जाएगा इसका मतलब होता है हमारा इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सवाल बोल क्या रहा है? बोला कि मीनाक्षी ने पैंतालीस हजार रुपये का निवेश करके एक व्यवसाय आरंभ किया, यानी एक बिजनेस की शुरुआत की। कितना? पैंतालीस हजार रुपया। आगे बोला कि तीन महीने के बाद छह हजार रुपये के साथ, क्लियर है क्या, छह हजार रुपये के साथ कौन आ गया? अनिल आ गया इस बिजनेस में। क्लियर है? इस साझेदारी में वो एक पार्टनर बन गया, उस बिजनेस का पार्टनर ये तीन महीने के बाद बना है। कितने पैसे लेकर के आया वो? साठ हजार। डन हुआ सर। तीसरा जो बात है ना, उसके और छह महीने के बाद, ठीक है, सुनील भी इस बिजनेस में आ गया है नब्बे हजार रुपया लेकर के। और अच्छी बात है कि बोलता है कि सर देखिए साल के वर्ष के अंत में, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, at the end of the year, ये लाइन आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए, की पॉइंट होनी चाहिए जो ये डिसाइड करेगा कि पूरे बिजनेस कितने दिन का था। क्लियर है क्या? तो बिजनेस एक साल का था, मतलब बारह महीने का खेल था, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं। और उसके बाद जो ऐसा टोटल प्रॉफिट भी आपको अंतिम दे दिया गया, टोटल प्रॉफिट भी लोग दिए हुए हैं, ठीक है। तो टोटल प्रॉफिट का भी बेनिफिट हम लोग यहाँ पे उठाएंगे बाद में, ठीक है, इसका काम बाद में। चलिए पहले हम लोग क्या करें, इन तीनों का जो है सो प्रॉफिट का जो रेशियो है उस पर हम बात कर लेंगे एक बार। और बोला था सबकी शेयर क्या होगी। भाई ये बात देखिए, प्रॉफिट इनटू इन्वेस्टमेंट, इसको पहले लिख लीजिएगा, ठीक है। मैं इसको रफ करूंगा कि स्पेस थोड़ा सा कम ना पड़ जाए, ठीक है, समझ गए। प्रॉफिट बराबर इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम, डन। इसको हटा रहा हूं मैं। आइए कौन कौन थे यहाँ पे, मीनाक्षी, ठीक है, इसको एम लिख दे रहा हूं मैं, आप पूरे लिख दिए होंगे उम्मीद करते हैं, ठीक है। एक है हमारे अनिल और एक हमारा जो पार्टनर था वो कौन, हमारा सुनील था। इसको मैं यहाँ पे एस से दिखा रहा हूं। एक ही बात याद रखिएगा, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम, जो जितने दिन तक इन्वेस्ट करेगा बस उसको उतना ही टाइम से मल्टीप्लाई कर दो। तो भाई एक साल मीनाक्षी ने शुरू किया, मतलब पूरा बारह महीना रही होगी ये। तो भाई समझ लो प्रॉफिट जो हम लोग निकालने जा रहे हैं ना, तो प्रॉफिट बराबर इन्वेस्टमेंट, तो इसकी इन्वेस्टमेंट कितना था दोस्त, पैंतालीस हजार, और कितने दिन तक, बारह महीने तक, ठीक है। इसको आप यहाँ पे ले लो, क्लियर है, क्योंकि अभी हम प्रॉफिट का रेशियो निकाल लेंगे फिर बाद में हम बात करते हैं, ठीक है। आइए, अब अनिल तीन महीने बाद आया, मतलब ये डेफिनेटली बिजनेस में नौ महीने ही रहा है। कितने पैसे लेकर आया था भाई ये, साठ हजार रुपया लेकर। तो इसका साठ हजार जो है कितना दिन तक रहा है? नौ महीने तक। डन। इसके और तीन महीने मतलब छह महीने बाद, टोटल नौ महीने के बाद सुनील आया। यानी कि बिजनेस में अगर एक साल के बिजनेस में कोई अगर नौ महीने के बाद आता मतलब बिजनेस में वो तीन महीने रहा होगा, और इसका तीन महीने तक जो पैसा लगा रहा वो नब्बे हजार रहा। सवाल ऐसा बोला है तीन महीने तक। गाइस एक बात बताइएगा, रेशियो अगर आप निकालते हैं तो रेशियो को आप छोटा करना सीखिए, ठीक है। कैसे छोटा हो सकता है, चलिए बात करते हैं। यहाँ पे तीन तीन जीरो आप जितना जल्दी हो सके सबका हटा दें। क्लियर है क्या? इसको तीन तीन जीरो पर लिपटा दीजिए। लिपटा सकते हैं क्या? हाँ लिपटा सकते हैं। अगर हम तीन से देखें तो अभी कट रहा है, तीन से कटा दूं क्या? अच्छा पंद्रह से कटा तो पहले हम पंद्रह से तीन बार में, पंद्रह से गई चार बार में, और पंद्रह से कटे कितना बार में? छह बार में, ठीक है। अब देखिएगा बारह तिया यहाँ पे छत्तीस, हालांकि और भी कट जाएगा, आपको यहाँ पे दिखा दूं। नौ चौका कितना हो गया छत्तीस, और उधर कितना हो जाएगा अठारह। अगर इसको और भी आप कटाना चाहें तो कटा सकते हैं, तो two is two, two is two क्या हो गया वन, ये हो जाएगा आपके प्रॉफिट का रेशियो। क्लियर है क्या? तो रेशियो को अगर रियल मान में बदलना चाहो तो एक्स मान सकते हो, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे एक लाइन नीचे लिख रहा हूँ गाइस, ठीक है, तो प्रॉफिट बराबर कितना हो जाएगा ये टू एक्स गाइस, ये हो जाएगा हमारा टू एक्स और ये कितना हो जाएगा एक्स। तो आप मुझे बताइए आपके हिसाब से टोटल प्रॉफिट कितनी हुई? तो आप बोलो सर टोटल प्रॉफिट पांच एक्स हुआ है, इसको दो एक्स मिला है मीनाक्षी को, अनिल को दो एक्स, चार और इसको एक कितना पांच। तो यहां से देखिएगा एक ही काम करना है तो टोटल प्रॉफिट को टोटल प्रॉफिट के बराबर कर देना। तो आप मुझे बताइए टोटल प्रॉफिट, आप मुझे बताइएगा टोटल प्रॉफिट, तो आप बोलोगे सर ये तो मुझे पांच एक्स दिख रहा है, और सवाल ने बोला ना पांच एक्स नहीं है, सवाल बोला कि सर टोटल प्रॉफिट तो हमारा है कितना सोलह हजार पांच सौ। चिपका दूं क्या यहां पे लाके चिपका दो आप, सोलह हजार पांच सौ चिपका दीजिए, बराबर कितना हो जाएगा फाइव एक्स, पांच से कैंसिल कर देंगे, तैंतीस पंचे एक सौ पैंसठ होता मतलब तैंतीस सौ। तो अगर x का मान तैंतीस सौ निकल गया तो हर एक की जो प्रॉफिट पूछा गया था, यहां तक पहले आप एक बार लिख लीजिए ताकि मैं इसको रफ करके मैं क्लियरली आपको यहां पे लिख पाऊं। तो बहुत आसान है, तैंतीस गुने दो कर देंगे, तैंतीस गुने दो यहां पर तैंतीस, ठीक है। तो इसको और जल्दी से लिख लीजिए ताकि मैं इसको एक बार रफ करके बता पाऊं, ठीक है। चलिए अब देखिए मीनाक्षी, अनिल और सुनील, इसकी देखो प्रॉफिट का रेशियो मैं बताऊं, बताइए यहाँ पे प्रॉफिट थी कितनी इसकी, आप अब बताइए, इसको 2x, इसको भी 2x और इसको गाइस कितना मिला था x मिला था, ठीक है डन। तो यहाँ पे प्रॉफिट निकाल दीजिए, ये दो गुने कितना कर लोगे आप फटाफट से बताइएगा, thirty three hundred, thirty three hundred, ठीक है। इसका भी वही प्रॉफिट होगा, टू इंटू कितना थर्टी थ्री हंड्रेड, और इसका कितना होगा इस थर्टी थ्री हंड्रेड। तो अगर आप इसको एक बार पूरी डिटेल में देख लें तो इसका डबल कर दिए तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड इसको प्रॉफिट मिला, इसको भी सिक्सटी सिक्स हंड्रेड प्रॉफिट मिला गाइस, और इसको कितना मिला प्रॉफिट थर्टी थ्री हंड्रेड। तो तमाम बच्चे मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस तरह से आंसर लिख करके आए होंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं रहा होगा। आठ मार्क्स काफी आसान सवाल था और आठ मार्क्स में दिया था, मतलब डेफिनेटली मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोगों ने इसको किया होगा, ठीक है। चलिए आपका अगला सवाल कराते हैं, एक आठ मार्क्स का एक और सवाल है आपके स्क्रीन पे आने वाले हैं गाइस, इसका स्क्रीनशॉट ले ले फटाफट से आप, ठीक। चलिए ये रहेगा अगला सवाल।
बहुत ही अच्छा सवाल है गाइस, कॉन्सेप्चुअल सवाल है, डेफिनेटली कॉन्सेप्ट बात करना होगा। इसको 8 मार्क्स में पूछा गया था। ये सवाल कहीं ना कहीं टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से ही है, ट्रेन टॉपिक उसी के अंदर आता है, उसी सवाल उन्होंने फ्रेम किया है। पूरी तरह से कॉन्सेप्ट आसान है। चलिए बात करते हैं। 600 किलोमीटर की यात्रा में तेज गति की ट्रेन धीमी गति की ट्रेन की अपेक्षा 3 घंटे कम समय लेती है। तो डेफिनेटली अगर दूरी समान है, अगर कोई धीरे चल रहा है उसको समय ज्यादा लगेगा, जो जिसका स्पीड ज्यादा उसको समय कम लगेगा। तो पहला ही हम लोग एक बात सुनिए, एक अच्छा एक और छोटी सी कॉन्सेप्ट आपको एक पता रखना पड़ेगा कि यार देखो, जब भी अगर बात करें तो अगर बात करें तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा बताओ, डिस्टेंस अपन क्या होता है स्पीड, और स्पीड बराबर क्या होगा डिस्टेंस अपन टाइम, डिस्टेंस बराबर क्या होगा इसको है ना दोनों का प्रोडक्ट। तो ये छोटी सी बेसिक बात आपको पता होनी चाहिए। तो जैसे इन्होंने बोला कि सर 3 घंटे कम लग रहा तो हम टाइम की डिफरेंस से सवाल की शुरुआत कर सकते थे, क्लियर है क्या? तो हम एक बार मान लेता हूं कि जो फास्टर ट्रेन चल रही है ना उसकी स्पीड को एक्स मान लेता हूं और स्लोअर ट्रेन की स्पीड को हम क्या मान लेते हैं, उसकी चाल को हम लोग मान लेते हैं। क्या मान लेंगे, let speed of faster train, ठीक है भाई, तेज गति से चलने वाली जो ट्रेन है ना उसकी चाल, ठीक है, स्पीड ऑफ फास्टर ट्रेन हम इसको मान लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आवर, उसकी जो चाल है गाइज, ठीक है, तेज गति से चलने वाली ट्रेन की चाल हमारा है एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Speed of slower train, speed of slower train, step wise लिखिए क्योंकि ये 8 मार्क्स का क्वेश्चन है, समझिएगा, ठीक है। ट्रेन इसको हम मान लेते हैं वाई किलोमीटर पर आवर, ठीक। अब मेरी बात समझिएगा, क्या इक्वेशन बनेगा, इक्वेशन मैं इसको पहले एक बार रफ करूंगा क्योंकि आप लिखते चलिएगा स्टेप वाइज, थोड़ा सवाल बड़ा है, ठीक, इसको आगे ले आइए। अब हम लोग यहाँ पे क्या करें, एक सवाल खुद ही बोला था 3 घंटे कम लग रही है, किसको कम लग रही है भाई, तो फास्टर ट्रेन को, और स्लोअर ट्रेन को 3 घंटे ज्यादा। तो टाइम यहां पर लिख रहा हूं, time of faster train, slower train जो है, स्लोअर ट्रेन जो टाइम लिया है, समझिएगा, इसको आराम से सिंपल भाषा में कर लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। जो भी टाइम लगा है स्लोअर को ऐसे स्लोअर समझिएगा, है ना, slower train minus time taken by जो है सो फास्टर ट्रेन, इसका जो डिफरेंस दिया है सवाल ने 3 घंटे दिया है, और यहां से छोटा सा एक इक्वेशन आप फ्रेम करके आगे बढ़ सकते थे, ठीक है। अब मुझे बताइए, अभी अपने बोला था सर टाइम बराबर क्या होता है, तो आप बोलोगे सर टाइम बराबर जो होता है ना वो होता है डिस्टेंस अपन क्या स्पीड। अब डिस्टेंस तो वही 600 है गाइस, तो चलिए यहाँ पे प्लग इन करते हैं मान को और हम आगे बढ़ लेते हैं। तो यहाँ से आप रखिएगा क्योंकि ये आपको लिखने की जरूरत नहीं है, टाइम बराबर मैं यहाँ पे लिख चुका हूँ डिस्टेंस अपन टाइम, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट भी लिख सकते थे, वो ज़्यादा चिपकाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगा। अगर आप लिखना चाहते स्टेप ले लो, लेकिन जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा डिस्टेंस अपॉन स्पीड ऑफ क्या, स्पीड ऑफ स्लोअर ट्रेन का स्पीड को वाई माने थे, याद रखिएगा, इसको क्या माने थे हम लोग वाई, ठीक है, वाई माइनस डिस्टेंस तो वही है 600 है, ठीक है। अब चाहे तो डायरेक्ट मान भी प्लग इन कर सकते थे, कोई बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग नहीं है। और इसका क्या हमारा एक्स है, तो मान रख ही देता हूँ मैं डायरेक्ट, ठीक है।
ठीक है, डायरेक्ट मान रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्त। चलिए कितनी दूरी था हमारा, 600, 600 रख दीजिए आप यहाँ पे, ठीक है। यहाँ भी क्या रख दीजिए आप, 600, और बराबर कितना है, 3 घंटे, ठीक है गाइस। अब इसको सॉल्व करते चल जाते हैं, बेटर होगा। आप चाहे तो 300 को कॉमन, 600 कॉमन कर लीजिए आप, बेटर होगा। 600 कॉमन कर लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, 1 अपन क्या हो जाएगा y माइनस 1 अपन क्या हो जाएगा x, और बराबर कितना होगा 3। अगर आप बोले तो 3 से डायरेक्ट यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, कितना 200 टाइम्स। क्लियर है क्या? अब समझिएगा क्या होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा 1 अपन, समझिए ये 1 अपन एक्स, अच्छा इसको डायरेक्ट सॉल्व करो ना, अब यहाँ से एक ही क्वेश्चन आप डायरेक्ट क्यों टाइम खराब करोगे आप, ठीक है। चलिए ये 200, 200 यहाँ पे देखिएगा एलसीएम ले लीजिए, ये x माइनस वाई अपन के एलसीएम क्या हो जाएगा x इंटू वाई, और ये बराबर कितना है गाइस, ये 1 हो जाएगा क्योंकि कट चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर छोड़ दीजिए क्वेश्चन को, आगे सवाल को पढ़िए, यहाँ तक रहने दीजिए इसको, ठीक है भाई, इसको रहने दीजिए, ठीक। आगे पढ़िए सवाल, ये लाइन आपका सब कुछ कर दिया आसान, ठीक है भाई। क्या बोला कि the speed of slower train is 10 kilometre less than speed of fastest train, ये लाइन आपको सब कुछ खत्म कर दिया, घबराओ मत। बोला सर फास्टर जो ट्रेन है ना उसकी चाल से 10 किलोमीटर कम है स्लोवर की। मैंने अभी आपको जस्ट कहा था कि फास्टर ट्रेन की चाल को हमने एक्स माना है और स्लोवर ट्रेन की हमने वाई माना है, तो यहीं से इक्वेशन यहीं से फ्रेम कर सकता हूं, चाहूं तो यहीं पे हम लोग फ्रेम कर लें, बेटर होगा। एक इक्वेशन यहीं फ्रेम कर लीजिएगा। तो यहां से सवाल एक्चुअली दिया है कि x माइनस वाई बराबर कितना दिया है 10, इसको आप इक्वेशन 2 रख सकते हो, ठीक है भाई। देखो फास्टर ट्रेन की स्पीड में स्लोवर का माइनस कर दिया हूं 10 है, तो मेरे हिसाब से उसको डायरेक्ट उठा के यहाँ पे प्लग इन कर दो ना, ये क्वेश्चन आप एक बार देख सकते हो कि नहीं, x माइनस वाई का डायरेक्ट मान आपको कितना मिल गया 10, तो एक बार आइए इसको हम रख देते हैं ना। चलिए इसको यहाँ तक लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं यहाँ पे रफ करूंगा, क्लियर भाई। यहाँ पे एक बार मैं रफ कर रहा हूँ क्योंकि स्पेस थोड़ा सा मिले आपके लिए, मैं इसको यहाँ पे रफ कर रहा हूँ। क्या क्वेश्चन बना था ध्यान से मैं फिर लिख दे रहा हूँ, 200 x minus y upon x into y बराबर कितना था गाइज 1, और ये हमारा दूसरा इक्वेशन यहाँ पे हम लोग क्या रखे थे बताइए फटाफट से, ये हमारा था x माइनस वाई बराबर कितना 10, इसको इक्वेशन 2 रख दिए थे, ठीक है। तो 2 का मान और रख दीजिए, है ना, इक्वेशन 2 का मान रखने पर, ठीक है, इक्वेशन 2 का मान रखने पर, रखने पर भाषा बनाना पड़ेगा एक बार आप लोग, ठीक है, लिख दीजिए यहाँ पे, देखिए क्या हो जाएगा तब 200, समझिएगा गाइस, यहाँ पे पूरे पास वहां 10 चिपका दो आप, सिंपल भाषा, ठीक है। और ये एक्स वाई को आप इधर ले जा सकते हो, ठीक है, एक्स और वाई को यहाँ पे आप ले आओ, ठीक है। तो यहाँ से आप कई देखो यहाँ पे कई चीजें हो जाती है, कई बार बच्चे डायरेक्ट भी कर लेते हैं यहाँ से, लेकिन आपका 8 मार्क्स में पूछा है, ऐसे मैं बोलूंगा डायरेक्ट मत करो। वो तो बड़ा आसान है कि एक्स वाई का मान फाइनली आप देख सकते हैं कि एक्स वाई का जो मान है वो 2000 आ गया, और ये मुझे पता है दोनों के बीच का स्पीड का डिफरेंस कितना है 10, तो हम प्रोडक्ट तो डायरेक्ट भी मार सकते थे 50 गुने 40, दोनों बीच में डिफरेंस क्या है 10 है, तो आंसर आ जाएगा फास्टर का 50, स्लोवर का 40, लेकिन आपको mains में लिख के दिखाना चाहिए, ठीक है, मेरे हिसाब से, ठीक है। आइए तो अब यहाँ पे क्या करें, इसको इक्वेशन नंबर थर्ड रख दूँ, इसको थर्ड लिख लेता हूँ, ठीक है। अब क्या करते हैं, उसका हेल्प यहाँ पे रख के हम प्लग इन कर रहा हूँ, ठीक है, इसका मान यहाँ पे हम प्लग इन कर रहा हूँ। यहाँ तक क्लियर है सबको क्या, यहाँ तक क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, ठीक। चलिए इसको यहाँ तक मैं हटा रहा हूँ, ठीक ठीक, चलिए इसको मैं हटा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है गाइस, ठीक, आइए बात करते हैं, डन। आइए यहाँ पे देख लेते हैं, सब यहाँ से एक इक्वेशन बना लेते हैं। सवाल हमारा क्या था, x इंटू वाई बराबर कितना था हमारा 2000। समझिए यहाँ पे रख लो ना यार, अब बताओ किसको कि पहले किसी के रख लो ना, तो x बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से बताओ, 10 प्लस क्या हो जाएगा जो y हो जाएगा। इसको यहाँ पे रख दीजिए, मान खत्म। तो ये x देखिए यहाँ पे x के पे रख दीजिए कितना, 10 प्लस वाई, ठीक है, और इंटू क्या y बराबर क्या हो जाएगा 2000, ठीक। आइए इक्वेशन फ्रेम कर लीजिएगा इस, यहाँ पे टेन वाई होगा प्लस क्या क्या होगा वाई स्क्वायर होगा गाइस, समझिएगा, और बराबर क्या कर ले यहाँ पे हम लोग माइनस में ले आए कितना 2000 बराबर क्या कर लिए जीरो। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है, मैं उम्मीद करूंगा यहाँ पे आप बड़ा आसानी से फ्रेम कर लोगे इसको। तो फाइनली इक्वेशन क्या बन गया, वाई स्क्वायर प्लस का दस वाई और माइनस का कितना 2000। यहाँ से द्विघात समीकरण कैसे सॉल्व करोगे, देखो आप बीच वाले टर्म को ब्रेक करो ना 10 के डिफरेंस में, आप बड़ा कॉमन आसानी से कर लेंगे आप, ठीक है। वाई स्क्वायर, ठीक है, इसको ब्रेक कर लीजिए, कितना हो जाएगा fifty y minus forty y, क्योंकि इनको वापस से इंटू करोगे तो minus two hundred y square definitely आ रहा है, तो यहाँ पे ज्यादा बात करने की जरूरत पड़ेगा नहीं आपको, ठीक। ये बड़ा सवाल 8 नंबर का, इसलिए थोड़ा वक्त ले रहा हूँ इसमें। क्लियर, वाई कॉमन कर लें, हम बोले हाँ कॉमन कर लेते हैं। तो वाई जब कॉमन करें क्या बचेगा यहाँ पे वाई और प्लस क्या हो जाएगा इस 50 हो जाएगा, डन। यहाँ पे क्या कॉमन कर लें, हम बोले यहाँ पे माइनस फोर्टी कॉमन करना ज्यादा बेटर होगा, माइनस फोर्टी कॉमन कर लीजिए, और माइनस फोर्टी करो तो क्या हो जाएगा बोलो वाई माइनस माइनस प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे 50 बराबर क्या हो जाएगा जीरो, ठीक। चलिए अब इसके बाद क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में जब लिख रहा हूँ, ठीक, इसका स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे उम्मीद करते हैं एक बार हम। चलिए डन, वापस आ जाइए। तो सर यहाँ पे क्या करें, ब्रैकेट में बिल्कुल बिल्कुल सही है, फैक्टर बिल्कुल बिल्कुल सही ब्रेक किया हम लोग, ठीक है। तो यहाँ से क्या करो, y प्लस क्या हो जाएगा बोलो 50 और इंटू क्या हो जाएगा गाइस y माइनस का 40 इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो। और यहाँ से आप देखिएगा y का दो मान आ जाएगा, एक माइनस का 50 और एक क्या हो जाएगा गाइस प्लस का 40। माइनस में पॉसिबल नहीं है, मतलब स्लोवर जगह जो स्पीड आ गया वो कितना हो जाएगा 40 किलोमीटर पर आवर। अब मुझे बताइए स्लोवर का अगर आ चुका है तो या इस क्वेश्चन में रख दोगे क्या आपको फास्टर का पता नहीं चल जाएगा बोलो। तो यहाँ से लिख लो एक्स बराबर, ठीक है, तो एक्स बराबर क्या लिखे थे हम लोग कितना टेन प्लस कितना वाई, तो वाई का मान कितना हो गया आपका 40, तो 40 जब रख दोगे गाइस तो क्या हो जाएगा आपका, तो वो एक्स का भी मान आ जाएगा कितना 50 किलोमीटर पर आवर। तो एक बड़ा आसान सा सवाल है मेरे हिसाब से, 8 मार्क्स का था जिसको बिल्कुल लिखे होंगे आप। क्लियर है क्या? तो आपके स्लोवर की जो स्पीड आ गए, ठीक, तो यहाँ से आप बिल्कुल बोल सकते हो सर एक्स बराबर कितना 50 किलोमीटर पर आवर और वाई बराबर जो निकल गया वो हमारा 40। हम इससे शॉर्ट ट्रिक लगा सकते थे लेकिन mains में लगाना बिल्कुल सही नहीं होगा, ठीक है गाइस। चलिए शुरू करते हैं, ठीक। अगला एक डीआई का क्वेश्चन है, 10 मार्क्स डीआई में दिया है और मुझे लगता है कि बेहद आसान डीआई पूछा है आपसे। अगर डीआई से कोई बच्चा क्वेश्चन गलत किया होगा मुझे लगता है बहुत अफसोस होगा, आपको रिग्रेट होगा, क्योंकि आप डीआई पे थोड़ा मेहनत कर लीजिए। ये डीआई अगर आपको पीएससी और व्यापम पूछता मतलब फ्री का मार्क्स है। डीआई डेफिनेटली बैंकिंग में इसकी लेवल बहुत अच्छा होता है, यहाँ पे नहीं, ठीक है। तो इस सवाल को मैं उम्मीद करते हैं क्लियरली है ना, क्लियर रहा होगा आपका। अगला सवाल चलिए रहा, देखिए एक डीआई पर क्लियरली समझिए डीआई है क्या, ठीक है भाई, डीआई है क्या एक बार समझना पड़ेगा एक बार आपको, ठीक।
एक मिनट है ना, ठीक। चलिए यहाँ पे देखिएगा, बहुत सिंपल में पूछा गया सवाल में पूछा क्या क्या देख लेते हैं एक बार। पहले डीआई को समझने के लिए करते क्या है भाई, देखो किसी भी डीआई को समझना है ना उसका मेन हेडिंग पढ़ो आप, कुछ मत पढ़ो। किसी भी डीआई को समझना है तो उसका मेन हेडिंग पे चले जाओ आप, मेन हेडिंग पे, ठीक है गाइस। मेन हेडिंग क्या बोल रहा है कि देखो यहाँ पे क्या है, percentage wise distribution of student in six different schools. छह अलग अलग स्कूल है, छह अलग अलग स्कूल में क्या है कि आपको जो स्टूडेंट है उसकी टोटल, मतलब स्टूडेंट दिया परसेंटेज वाइज, किसी में दस परसेंट किसी बारह परसेंट जो भी दिया होगा देख लेंगे। और टोटल जो छह स्कूल को मिलाने बाद जो स्टूडेंट दिया वो कितना दिया, छह हजार, ठीक है। अब देख लीजिए, जैसे एग्जांपल यहीं पे देख लेते हैं हम लोग, स्कूल ए में बात करें तो बारह परसेंट दिया हुआ, देख लो यहाँ पे बारह परसेंट दिया हुआ। स्कूल बी की बात करें तो ये नौ परसेंट दिया गया। अगर स्कूल सी की बात करें तो ये छब्बीस परसेंट दिया है, उम्मीद करते हैं आपको दिख रहा होगा, ठीक है। अगर डी की बात करें तो देखिएगा यहाँ पे दिया हुआ आपका एटीन परसेंट, अगर ई की बात करें तो ये ट्वेंटी नाइन परसेंट, अगर एफ की बात करें तो सिक्स परसेंट। तो ये अलग अलग परसेंटेज दिया हुआ है। सर एक और यहाँ पे डायग्राम दिया है, क्या है, हम बोले देखो एक आपका क्या है समझिएगा, एक बार ग्राफ दिया है और एक आपका पाई चार्ट दिया, ठीक है, दोनों को मर्ज करके दिया हुआ है। और डीआई का मतलब होता है सिंपल कोई आपके आसपास होने वाली घटनाओं की इंफॉर्मेशन को डायग्राम के फॉर्म में दिखाना। क्लियर है क्या? चलिए इसमें क्या दिया थोड़ा देख लें, क्या बोला सर नंबर ऑफ बॉयज जो है सो स्कूल में कितना है आउट ऑफ छह छह हजार में वो दिया है, मतलब इधर आपको टोटल दिया इधर बॉयज दिया, तो माइंड सेट करो, टोटल दिया बॉयज दिया, गर्ल्स चाहिए तो क्या करेंगे, अगर टोटल में से बॉयज की संख्या घटा देंगे तो गर्ल्स आपको आसानी से मिल जाएगा। क्लियर है क्या? इसको आप थोड़ा सा ध्यान समझिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। तो ओवरऑल क्लियर हो गया सर। ए में जो है सो देखिए कितने बॉयज हैं, पांच हजार, यहाँ पे कितने चार हजार, यहाँ पे कितने नौ हजार, ऐसे करके सबकी संख्या दिया है, ठीक है। चलिए पहला डीआई कितना आसान दिया हुआ, चलिए देख लेते हैं। चार सवाल दिया हुआ, चारों आसान है। सवाल पूछा क्या था, बोला school C, school C school E की महिलाओं की विद्यार्थी एवं डी के पुरुषों की विद्यार्थी की योग कितना होगा। देखिए स्कूल सी और स्कूल ई की महिलाओं महिला विद्यार्थी की संख्या पूछा था गर्ल्स का, ठीक है, ये इंग्लिश में थोड़ा कट रहा होगा, क्लियर है, तो ध्यान रखिएगा। और स्कूल डी में पुरुषों की संख्या, देखो जो पुरुष है तो डायरेक्ट मिल जाएगा भाई, महिला की संख्या निकालने के लिए थोड़ा सा एफर्ट लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा एफर्ट लगाना पड़ेगा। तो याद देखिए महिलाओं की संख्या यानी गर्ल्स की संख्या निकालने के लिए स्कूल में total student minus student of boys, ठीक है, इतना याद रखिएगा। तो पहले स्कूल सी में बात कर लेते हैं, आइए <clears throat> देखिए यहाँ पे गाइज नंबर ऑफ गर्ल्स बहुत आसान है, number of girls in school C, ठीक है गाइज, इन स्कूल सी आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि आपको मार्क्स चाहिए, है ना। स्कूल सी, तो अगर स्कूल सी में चाहिए तो क्या करोगे आप, बोलो टोटल स्टूडेंट, ठीक है, total students in C, ठीक है, minus number of boys, number of boys in school C, ठीक है भाई, इन सी, ठीक है, आप समझिएगा। तो sir number of total student कैसे निकलेगा सी में? हम बोले बहुत आसान है, देखिएगा सी पे आ जाइए, सी में कितना 26%, किसका टोटल 6000 का, तो यहाँ पे रख सकते थे आप 6000 का गाइस, समझिएगा 6000 का 26%, 26 बटे कितना होगा 100 माइनस, और देखिए नंबर ऑफ बॉयज डायरेक्ट आपको दिया है तो कुछ भी नहीं करना, सी पे आ जाइए, यहाँ पे उठा के लग कितना हो जाएगा 900, तो सर 900 को क्या करना माइनस करना, हम बोले ठीक है कर लेंगे, आइए, है ना। तो यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो क्या करते देखो परसेंट को हम डायरेक्ट लिख दिए छब्बीस बटे सौ, परसेंट का मतलब होता है सौ, लिपटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा जीरो, छह छत्तीस का छह, कैरी कितना हो जाएगा तीन, छह बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह सौ साठ में घटाइएगा नौ सौ, तो नंबर ऑफ गर्ल्स कितना निकल गया स्कूल सी में, कितना हो जाएगा आपका 660। तो एक आपका टर्म यहाँ पे निकल गया, नंबर ऑफ गर्ल्स कितना निकल गया 660, इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, क्लियर है क्या, ताकि उधर रफ भी कर दे कोई दिक्कत नहीं होगा। स्कूल सी में गर्ल्स की हमारा संख्या निकल चुका है। ठीक है, इसी प्रोसेस से गाइज हम स्कूल ई पे बात कर लेते हैं, ई का भी सेम प्रोसेस से हमारा निकल जाएगा, क्लियर है। मैं इसको यहाँ पे रफ कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए चलिए ध्यान सुनिएगा, अब मेरी बात समझिए, पूरा लिखूंगा नहीं मैं क्योंकि सेम ही टर्म तो मैं कुछ कुछ हटा करके डायरेक्ट यहाँ पे क्या कर लेंगे, सेम प्रोसेस से हम लोग आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है डन। चलिए अब क्या है, स्कूल ई बोला है तो क्या लिखना है, इन स्कूल ई लिख लीजिए यहाँ पे। अब यहाँ पे भी स्कूल ई चिपका दीजिए और यहाँ भी स्कूल ई चिपका दीजिए, सेम प्रोसेस है बस। देखिए कैलकुलेशन का तरीका देख लीजिए फटाफट से। स्कूल ई की बात कराइए, स्कूल ई कहाँ पे है सर, स्कूल ई यहाँ पर है ना, ये स्कूल ई। तो भाई कैसे टोटल कैसे निकलेगा, तो 6000 का कितना परसेंट बताइएगा, उनतीस परसेंट मतलब उनतीस बटे कितना सौ, और कितने यहाँ पे बॉयज हैं गाइस, फिर समझिएगा ई में कितने बॉयज हैं, तो बॉयज हैं बारह सौ, ठीक है। तो आपको माइनस क्या करना होगा, आपको बारह सौ माइनस कर देना है। चलिए डबल जीरो से लिपटा दीजिए डबल जीरो को, और उनतीस छक्का पे कर लीजिए, क्लियर है क्या, एक सौ चौहत्तर होना चाहिए, उनतीस छक्का टेबल जहाँ तक मुझे याद है, ठीक है। तो ये हो जाएगा जीरो, तो नौ नौ छक्का चौवन के चार, कैरी कितना हो गया गाइज, है ना, <clears throat> पाँच छः, देखो यहाँ पे छः नहीं बारह पाँच सत्रह, ठीक तो है, और यहाँ पे बारह सौ। तो यहाँ से जो आपका नंबर ऑफ गर्ल्स निकल गया, कितना निकल गया आपका पाँच सौ चालीस। तो गाइज ई से जो है सो नंबर ऑफ गर्ल्स कितना निकल गया पाँच सौ चालीस, जो है मैं यहाँ पे लिखना चाहूंगा फोर फाइव जीरो, ठीक। और अब सिंपल एक और है, लास्ट में बोला है कि सर पुरुषों की स्कूल डी में जो है सो बॉयज कितने हैं, तो तो डायरेक्ट दिख रहा है बॉयज यहाँ पे कितना दिख रहा है छह सौ, देख लीजिए डायरेक्ट, उसमें कुछ कैलकुलेशन नहीं करना है। तो यहाँ पे तीसरा पॉइंट हमारा था क्या कि number of boys, number of boys यानी लड़कों की संख्या इन कहाँ पे स्कूल, कौन सा स्कूल बोला डी, इन स्कूल डी। तो गाइस वो डायरेक्ट दिया था कितना छह सौ दिया डायग्राम में, तीनों को जोड़ लीजिए एक बार, तो यहाँ पे छह सौ। तो अगर टोटल की बात कर लीजिए कितना हो जाएगा, देखो छह साठ इसको तो छह सौ बना दो, छह अठारह सौ, तो टोटल जिन बच्चों ने अठारह सौ आंसर दिया होगा, पहला डी आई आपका बिल्कुल सही है एटीन हंड्रेड। क्लियर है क्या, पहला डी आई क्लियर है क्या? बहुत सिंपल भाषा में याद रखिएगा, पूरे डी आई एक, एक डी आई समझ में आएगा, सब ऐसे ही कर लेंगे हम लोग, ठीक। चलिए स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला एक और भी सिंपल सा सवाल पूछा गया, देख लेते हैं क्या है पूछा इन्होंने।
रेशियो पूछा था क्या, स्कूल सी के पुरुष विद्यार्थियों की संख्या, स्कूल बी में महिलाओं की संख्या और स्कूल ई में कुल विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात पूछा है। मतलब गाइस यहाँ पे तीन अलग अलग का रेशियो पूछा गया, बेहद आसान सवाल होता है रेशियो का। आइए बात करते हैं। तो जैसे पूछा पुरुषों की संख्या तो मतलब खुश हो जाना चाहिए कि यहां से उठा के यहां चिपका देंगे डायरेक्ट, क्लियर है क्या? तो अब एक बार बात ही कर लीजिए, बेटर है। तो पुरुषों की संख्या है ना, boys in school C, number of boys in school C, देख लीजिए भाषा बनाना पड़ेगा आपको, है ना। Number of boys in school C, in school C कितना दिया देख लीजिएगा। तो सर सी में जो बॉयज की संख्या सर यहाँ पे कितना दिख रहा है, हम बोले 900 दिख रहा है, ठीक है। तो सी में दिख रहा है 900, तो यहाँ पे लिख दीजिए आप 900, ठीक है, लिख दीजिए आप 900, डन 9। अगला बोला है कि बी में महिलाओं की संख्या गर्ल्स निकालने का तरीका भी सीखे थे हम लोग। देखो यहाँ पे कैसे निकालते हैं, number of girls, number of girls in कौन सा school, school B, in school B, ठीक है, स्कूल बी। थोड़ा स्पेस कम पड़ रहा है, आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अब क्या है सर, कैसे निकलेगा, बोले टोटल निकालो, तो यहाँ पे क्या होगा, टोटल स्टूडेंट, ठीक है, total students in B minus number of boys, number of boys in B, क्या समझिएगा थोड़ा, है ना। तो सर टोटल स्टूडेंट कैसे निकलेगा बी में, तो हम बोले यार बी में टोटल कितना है, 9%, तो बताइएगा टोटल 6000 स्टूडेंट है, 6000 का 9% का एज कितना हो जाएगा बताओ, 9000 कितना होगा बोलो, 9 बटे कितना हो जाएगा 100, और माइनस जो है number of boys in B, तो बी में बॉयज है ही कितना बताओ, 400 है, तो माइनस क्या करोगे आप 400, ठीक है भाई। तो यहाँ से आपको निकल जाएगा नंबर ऑफ गर्ल्स, तो डबल जीरो कटा दीजिए, नौ छक्का चौवन मतलब 540 में से अगर 400 चला जाएगा गाइस तो क्या बचेगा यहाँ पे आपका 140, कितना हो जाएगा 140। तो यहाँ पे दूसरा जो आपका निकल चुका है, पहले में बॉयज कितने थे 900, यहाँ पे लिख दे रहा हूं मैं ताकि आपको तकलीफ ना हो। नंबर ऑफ बॉयज यहाँ पे समझिए कितना था हमारा नौ, यहाँ पे 900, 900 का रेशियो चाहिए हमें, 140 का रेशियो चाहिए, और एक आखिरी टर्म हमारा बचा हुआ था जो बहुत ही आसान तरीके से निकाल लोगे। क्यों, वो पूछा था कि स्कूल ई में कुल विद्यार्थियों की संख्या, तो स्कूल बी में कुल विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पे देख लो ना 29%, तो डायरेक्ट हम लोग लिख लेंगे यहाँ पे, इसको मैं रफ करने जा रहा हूँ, क्लियर है, ठीक। चलिए कैसे लिखते हैं देखिएगा, ध्यान सुनिए। टोटल स्टूडेंट है ना, टोटल स्टूडेंट्स इन स्कूल, ठीक है, in school E, in school E, तो आप डायरेक्ट भी मार सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। क्या था टोटल कितना गया 6000, देख लीजिए यहाँ पे 6000 का कितना 29%, तो 6000 का 29% हम लोग निकाल के देखे थे 1700 कितना था 40, डेटा भी याद है आप लोग को, 1700 कितना 40, ठीक है। तो इसका भी एक रेशियो आपको चाहिए था, तो इसका रेशियो भी ले लो यहाँ पे कितना 1740। अगर रेशियो निकाला जाए तीनों का तो यहाँ पे लिख देता हूँ, है ना, रेशियो निकाल लीजिए, किस कितना कितना है, 900, बस जीरो हटा देना और क्या, 140 और ये कितना था 1700, ठीक है 40, जीरो हटाइए। रेशियो का मतलब सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म, जब कटना बंद हो जाए। तो अभी भी कुछ कट रहा है सर, दो से कट रहा है, बोले दो से हटा दीजिए। जब दो से कटाओगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो कटा के लिख दे रहा हूँ, ठीक है समझिएगा, दो से कैंसिल कर दीजिए सबको। तो सर ये हो जाएगा हमारा कितना 45, ये हो जाएगा हमारा 7 और ये हो जाएगा हमारा कितना, दो से कटा दो आठ दूनी सोलह और सात दूनी चौदह। तो this is your exact answer. जिन बच्चों ने दिया होगा बिल्कुल मुझे लगता है बड़ा आसान दिया ही था, पूरे कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूँ ताकि अगर आपका ये भी कोई मिस्टेक हुआ होगा तो आप उससे बचें। क्लियर है क्या? चलिए बाकी जो फ्रेशर वो आप लेवल देख सकते हो किस लेवल का प्रिपरेशन करनी चाहिए आपको, ठीक है गाइस। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। अगला दो डीआई और दो क्वेश्चन और बचा हुआ डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, दो क्वेश्चन और बचा है बस। क्या पूछा था देखिए, स्कूल एफ में कुल विद्यार्थियों की संख्या और स्कूल ई में पुरुषों की संख्या का अंतर। हम बोले बहुत सिंपल है, देखो स्कूल एफ में कुल विद्यार्थी की संख्या, देखो यहाँ पे बहुत सिंपल, ठीक, total students, total students in guys कितना बताइए, कहां पे, इन स्कूल एफ। तो ये बड़ा सिंपल है यार, एफ में कैसे निकल जाएगा बताओ, तो एफ में परसेंटेज देख लीजिए कितना, छह परसेंट, सिर्फ छह परसेंट है। तो बताइए मुझे कि छह हजार का छह परसेंट तो ओवरऑल बच्चे निकाल लेगा यार, कहीं भी कोई दिक्कत है क्या बताओ। तो डबल जीरो से कैंसिल करो सर, छह चार छत्तीस मतलब तीन सौ कितना हो जाएंगे साठ। क्लियर है, यहाँ पे कितना निकल गया आपके थ्री सिक्सटी, रहने दीजिएगा। आगे बात करते हैं, क्या बोला था उन्होंने, एवं ई में जो है सो पुरुषों की संख्या, तो ई में पुरुषों की संख्या यहाँ पे डायरेक्ट दिख रहा है यार, क्या करोगे बताओ, बारह सौ। देखो यहाँ पे नंबर ऑफ बॉयज, वो तो निकालने की जरूरत थी, number of boys in school E, in school E कितना दिया बताइएगा सर, वो तो हमारा दिया हुआ कितना बारह सौ, दोनों का अंतर। एक बात है, कई बच्चे नेगेटिव आंसर दे दिए होंगे यार, समझो अंतर का मतलब यहाँ पे डिफरेंस का मतलब होता है हमेशा बड़े में से छोटे को हटाना, समझो है ना। तो यहाँ से जो दोनों का डिफरेंस होगा, जो दोनों का अंतर होगा, तो डिफरेंस कितना होगा मुझे बताइए सर, डिफरेंस होगा बारह सौ और माइनस का कितना तीन सौ साठ, तो क्या हो जाएगा आठ सौ चालीस। This is your exact right answer. तीसरा और आखिरी एक और सवाल बचा गाइस, मुझे लगता है पेपर बहुत ही आसान पेपर था, अगर इसमें फिफ्टी ऑफ फिफ्टी कर सकते थे आप, ठीक। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक छोटा सवाल था, देख लीजिए एक बार आप समझिएगा क्या सवाल है। बोला स्कूल ई में महिला महिला विद्यार्थियों की संख्या किस स्कूल के है ना विद्यार्थियों की संख्या के बराबर है। मेरे हिसाब से एक बात बताइए, महिला की संख्या पहले निकाल के रख लो, पहले निकाल लो ताकि स्कूल का तो डायरेक्ट परसेंटेज अलग अलग डायरेक्ट ही करके देख लोगे आप, कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा आपको। तो ई में महिलाएं कितनी थी, हमने एक बार निकाले भी थे, अभी कैलकुलेट किए भी थे अगर याद होगा तो, ठीक है। तो फिर से निकल निकाल लीजिए, नंबर ऑफ है ना girls in school E, in school E. तो भाई देखो पहले क्या क्या टोटल, ठीक है, टोटल स्टूडेंट में से बॉयज घटाना पड़ेगा, टोटल स्टूडेंट्स में से sir boys, number of boys घटाना पड़ेगा। हम बोले ठीक है घटा लेते हैं, आइए कैसे घटेगा यहाँ पे देखिएगा, 6000 का यहाँ पे देखिए ई में कितना था 29%, तो अभी देखे थे हम लोग 1740, और बॉयज कितने थे ई में, यहाँ पे देखिए बॉयज कितने थे अभी आपका 1200, तो माइनस कर दीजिए ना फटाफट से, तो कैंसिल करिए यहाँ पे 1740 में गाइज अगर याद रखिएगा 1200 अगर आप माइनस करोगे तो क्या बच रहा है बताइएगा, तो सर ये 540 बच रहा है, कितना बच रहा है 540, ठीक। तो नंबर ऑफ गर्ल्स तो आपको पता चल गया, तो इसी के बराबर किसका संख्या होगा आप मुझे डायरेक्ट बता सकते हो निकाल के, अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हालांकि आप देख सकते हो टेबल पढ़ लो ना यार, देखो छः इसका अलग से निकालो तो निकाल सकते हो, लेकिन जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, ए से निकाल लो। यहाँ पे देखो इसको हटा रहा हूँ मैं, 540 याद रखिएगा, क्या 540, जिसका 540 आएगा वही स्कूल बराबर होगा, ठीक। चलिए मैं इसको यहाँ पे रफ करके एक एक करके दिखा दे रहा हूँ मैं आपको, जहाँ पे रुक जा, जहां पे रुक जाओगे वहीं रुक जाइए, जहां पे निकल जाए आपका, ठीक। ध्यान समझिए है क्या स्कूल ए, देखो यहाँ पे टोटल स्टूडेंट्स, ठीक, in school A, school A क्या है समझिएगा, स्कूल ए में कितना परसेंट है 12%, तो मुझे बोलता है ये होगा नहीं। अब देख लीजिए 6000 का 12% अगर आप निकाल रहे हैं, ठीक है, तो 12% निकाल रहे हैं तो डबल जीरो कट जाएगा, कितना होगा 720, बिल्कुल नहीं हो सकता, हमको 540 चाहिए। तब भी आइए सेम काम, ठीक है, स्कूल बी में आ जाइए, total students in school B, एक बार देखिए ध्यान सुनिएगा, total student in school B क्या बताइएगा, 6000 का कितना परसेंट है बताइएगा, 9% है, ठीक है। तो यहीं से आ गया नौ छक्का चौवन, नौ परसेंट का मतलब नौ बटे सौ, तो देखिए 500 कितना आ जाएगा आपका 40, यही तो आ गया। देखिए 540 चाहिए था, 540 मिल गया, मतलब कौन सा है और स्कूल बी, क्लियर है कि कौन सा स्कूल है, बी है। तब लिख सकते हैं आंसर में कि जो है सो इसकी संख्या यहाँ पे लिख सकते हैं कि स्कूल ए की महिलाओं की संख्या के बराबर किस स्कूल यानी बी का, ठीक है। तो आंसर क्या होगा स्कूल बी, ठीक है, स्कूल बी, ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है गाइस? तो उम्मीद करते हैं यार बहुत ही सिंपल पेपर mains का था, बहुत ज्यादा नहीं, समय इस वजह से लग रहा था क्योंकि लिख के दिखाना था, अगर यही शॉर्ट ट्रिक की बात करते सवाल बहुत पहले उड़ा देते। क्लियर है क्या? तो इस तरह से मुझे उम्मीद है कि जो आसान पेपर था आपने बहुत सारे बच्चे ने 50 आउट ऑफ 50 बना के भी आए होंगे, है ना। आप चाहे तो कमेंट भी कर सकते हैं, अपना स्कोर, कोई इशू नहीं है। बट थोड़ा मुझे मेरे हिसाब से मेरा सजेशन होगा कि थोड़ा आप मेहनत करिए मैथ्स पे, क्योंकि mains में 50 आउट ऑफ 50 अगर ले आते हैं तो बाकी सब्जेक्ट से थोड़ा कम भी मार्क्स अगर आता है तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। क्लियर है? चलिए गाइज इसी के साथ हम लोग सेशन को यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत गाइज, है ना। मिलते हैं अगले सेशन में हम लोग।